Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। सेशन आप सभी के एग्जामिनेशन को लेकर लिया जा रहा है। इस सेशन के माध्यम से आपको उन सभी टॉपिक से अवगत कराया जा रहा है जो एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं। उम्मीद करते हैं कि इस रेनी सीजन में आप सभी लोग अपने घरों में और जो है क्लास के माध्यम से अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे होंगे। आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जिन लोगों ने बॉटनी के तीन टॉपिक्स को बेहतरीन तरीके से कवर किया होगा और कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्हें मौका ही नहीं मिला होगा गपशप करने के आगे, उनका तीन टॉपिक्स पर ध्यान भी नहीं रहा होगा और अभी कर लेंगे, कर लेते हैं, अभी शाम को कर लेंगे, रात में कर लेंगे, ये सिस्टम से उन लोगों को अभी तक फुर्सत नहीं मिल पाई है। लेकिन कुछ लोग हैं जो बताए गए 60 टॉपिक्स पर पूरी तरीके से फोकस्ड हैं। यहां पर क्लास में खड़े होकर के अगर हम आपके लिए कुछ एनालिसिस करते हैं तो वो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट होता है। आप सभी लोगों को समझने की जरूरत है कि अगर हम आपको दो घंटे तीन घंटे में किसी सीमेटिक ड्रॉ को समझाते हैं और एग्जाम के लिए वो प्रिफरेबल होता है, तो आप में से सभी जितने भी कह सकते हैं कि सीरियस कैंडिडेट हैं उन सभी को जरूर से जरूर फॉलो अप करना चाहिए। 60 टॉपिक का गेम 20 जनवरी को ओवर हो जाएगा और उम्मीद करते हैं ट्वेंटीथ जैन के बाद आप सभी लोग जूलॉजी के सेक्शन पर आएंगे। पता नहीं आपको याद था कि नहीं याद था कि ये 60 टॉपिक बॉटनी के तीन-तीन टॉपिक पर डे कंप्लीट करना है। आप में से जो लोग ऐसा कर रहे हैं उनका भाग्य, उनका फ्यूचर आगे की ओर उन्हें अग्रसर कर रहा होगा और जो लोग लापरवाही के साथ इसे कर रहे हैं उनसे हम कहना चाहेंगे कि जब तक पढ़ रहे हैं पूरी मेहनत से पढ़ लें और उस टॉपिक को जरूर से जरूर कंप्लीट करें। पूरी जिम्मेदारी के साथ, पूरी मेहनत के साथ उन टॉपिक्स को कवर करना है। वो आपके फेब तक का टाइम टेबल हमने आपको दिया है। 20 जनवरी के बाद आप जूलॉजी सेक्शन पर आएंगे, जूलॉजी के 60 टॉपिक्स में अच्छे से कवरिंग बनाएंगे।
उम्मीद करते हैं कि आप में से जो लोग नेग्लिजिबल हो रहे थे वो लोग भी आज से इस पर कार्य करना शुरू कर देंगे। दोस्तों मेहनत करते रहिए, परीक्षाएं आपके सामने, रिजल्ट आपके सामने होने वाला है, तो आप सभी लोग पूरी ईमानदारी के साथ लगे रहें। कल हमने आपसे चर्चा की थी बिहार के एग्जाम को लेकर। बिहार में आप सभी लोग जानते हैं पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री का कल सिनारियो आपने देखा था। पार्ट थ्री में आपने बॉटनी के सेक्शन को देखा था। आज बचे हुए बॉटनी के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, साथ में जूलॉजी के जो अस्सी क्वेश्चन थे उन्हें हम सभी लोग देखेंगे। आज सुबह बारिश थी, बारिश के मौसम में उम्मीद करते हैं कि आप में से सीरियस कैंडिडेट ने बारिश को बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज किया होगा। कम से कम तीन से चार घंटे, कुछ लोगों ने पांच घंटे बेहतरीन तरीके से अपनी पढ़ाई की होगी। तो दोस्तों आज इस सेशन को शुरू करते हैं। इसमें हम लोग आगे के प्रश्नों को देखते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग तैयार होंगे इस सेशन के लिए और कंटिन्यू होंगे अपने प्रश्नों के लिए। पहला प्रश्न है जो एक सौ ग्यारह नंबर क्वेश्चन का था, कल हम लोगों ने एक सौ दस तक कंप्लीट किया था। यहां पर आपके सामने प्रश्न है एक सौ ग्यारह, बॉटनी सेक्शन का है, बिहार पीजीटी दो हज़ार तेईस का प्रश्न है। Which of the following requires carrier molecules during transport through plasma membrane? जितने आयंस होते हैं आप सभी लोग जानते हैं कि जो आयंस होते हैं वो कैरियर प्रोटीन के माध्यम से ही अंदर जाते हैं। इसका मतलब ये ऑप्शन यहां पर सही है। और जो फैसिलिटेट डिफ्यूजन होता है वो भी किसके माध्यम से होता है? वो भी कैरियर प्रोटीन के माध्यम से होता है। और उम्मीद करते हैं कि इस आधार पर आप कह सकते हैं कि ये दोनों सही हैं, मतलब more than one of the above इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और उम्मीद करते हैं आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा मोर देन वन एबव, और सभी लोग करेक्ट आंसर कर रहे होंगे मोर देन वन एबव। प्रश्न दिखाने का मकसद सिर्फ इतना है कि होने वाली चौबीस अगस्त को फेज थ्री का एग्जाम, जो डेट डिसाइड हो गई है कि चौबीस अगस्त को बिहार पीजीटी फिर से एग्जाम लेगा, तो पेपर एक बार एनालाइज जब आप किए रहेंगे कंप्लीट तो आपको आइडिया रहेगा कि ये उन चौबीस अगस्त को जो एग्जाम हो रहा है, ये एग्जाम आप में से जितने लोगों ने फॉर्म डाला होगा उन सभी के लिए फोकस्ड है। और मुझे लगता है कि ये इस एग्जाम में सिलेक्शन आपका होना डन है। अगर आपने पूरी ईमानदारी के साथ मेहनत कर दी, जीएस पर मेहनत कर दी और बायोलॉजी सेक्शन आपका स्ट्रांग है ही है, जूलॉजी हो या बॉटनी, आप काफी अच्छे से फोकस्ड कर सकते हैं। और आप में से जिन लोगों ने अभी तक अपनी स्ट्रेटजी के मुताबिक पढ़ना शुरू नहीं किया है वो सभी लोग कंटिन्यू हो जाएं।
How many types of genotypes are formed in F2 progeny? कितने टाइप के जीनोटाइप F2 progeny में बनते हैं? F2 progeny में कितने टाइप के जीनोटाइप बनते हैं बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा कि इसमें 9 टाइप के जीनोटाइप बनना शुरू होते हैं, 9 टाइप के जीनोटाइप बनते हैं F2 generation में। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि 9 टाइप के बनते हैं। लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा कि 9 टाइप के जीनोटाइप बनते हैं। Which bacteria converts ammonium salt into nitrite? इसमें से कौन सा बैक्टीरिया है जो अमोनियम सॉल्ट को नाइट्राइट में बदलता है? जो अमोनियम सॉल्ट को नाइट्राइट में बदलता है वो कौन सा बैक्टीरिया है? तो आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि that is Nitrosomonas. कौन सा बैक्टीरिया है? नाइट्रोसोमोनास है, जो किसमें बदलता है? तो आप बताएँगे जो बदलता है अमोनियम को नाइट्राइट में। अमोनियम को नाइट्राइट में बदलता है आपका कौन सा? तो आप बताएँगे ये है हमारा नाइट्रोसोमोनास। अगर नाइट्रेट में पूछता तो आपका आंसर हो जाता नाइट्रोबैक्टर। तो इस हिसाब से आपका बी आंसर करेक्ट है। रैकर्स पार्टिकल बेहद इंपॉर्टेंट है और आप सभी लोग जानते हैं F1 particle में पाए जाते हैं। रैकर्स पार्टिकल पूछा है कि Reichertz particles are found in, Reichertz particle किसमें पाए जाते हैं? और उम्मीद करते हैं F1 particle का नाम सुनते ही आप सभी लोग समझ जाते हैं कि ये माइटोकॉन्ड्रिया में F1 particles बनता है, उसी में पाए जाते हैं। और सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा F1 particle of mitochondria, mitochondria के F1 particle में पाए जाते हैं। जी कोमल तिवारी जी, ये आपके बिहार के, बिहार का बॉटनी का पेपर है जी, टॉपिक नहीं है, ये बिहार के बॉटनी के पेपर हैं जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपको जानना चाहिए कि बिहार में बॉटनी में कैसा प्रश्न आया था। Helotism is a term used for symbiosis. जब जैसे ही आप लाइकेन पढ़ते हैं तो लाइकेन में आपको पढ़ने को मिलता है कि लाइकेन को हेलोटिज्म भी कहा जाता है, अर्थात इसमें आपको क्या देखने को मिलता है, एल्गा और फंजाई का रिलेशन देखने को मिलता है। आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा एल्गा एंड फंजाई। जैसे ही आपसे पूछा गया हेलोटिज्म किसको बताता है, आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है कि हेलोटिज्म बताता है लाइकेन को, और लाइकेन जो है किससे मिलकर बनता है, एल्गा और फंजाई से मिलकर बनता है। श्रीधर तिवारी जी, सोनम राजपूत जी, जुबैर मलिक जी, उपासना चौहान जी, सुमित्रा मुर्मू जी, Ankita with tricky bio hub ji बिल्कुल क्लियर है, विनय मैनी जी, सोनम राजपूत जी, संगीता सिंह जी, नेहा तिवारी जी, माता दीन यादव जी, नीलम जी, सोनू जयकर जी, कविता सोनकर जी, मंजू कुमारी जी, श्रद्धा मिश्रा जी, बिल्कुल सही है। अक्षिता यादव जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर तो सही आएगा ही, बस आप लोगों को यहां से कोई प्रॉब्लम नहीं है। I hope कि आपको बिहार का एग्जाम अगर देने को नसीब में मिलेगा तो 80 क्वेश्चन में आप सभी लोग हैं जो 60 प्लस तो 100% हैंडल कर लेंगे, और अगर मौसम ने साथ दिया तो आप 70 प्लस भी जा सकते हैं, नो डाउट, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन जैसे चल रही है उसके लिए आपकी ये स्ट्रेटजी सफिशियंट है कि आप इतना हेल्ड कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। हम जानते हैं, बस आपको मैनेजेबल करना है अपना जीएस। अगर ये मैनेज हो गया तो आप वहां पर स्कोरिंग में अंडर 10 में अपनी सिचुएशन बना सकते हैं। और अगर आपने मान लीजिए आप एग्जाम में अपीयर हुए और 80 क्वेश्चन में आपने यहां पर 73 हिट कर दिया और वहां पर आपने जो है 40 क्वेश्चन में आपने 29 हिट कर दिया, तो आपको लगता नहीं कि इस सिचुएशन में आपको रैंक मिल सकती है? 9 3 12, 7 2 9 1 10, 110 क्वेश्चन अगर 120 में मिलेगा, बारह सत्ते बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, बारह नवैया एक सौ आठ, मतलब 86% समथिंग आपका स्कोरिंग 86% होगा और आपकी रैंकिंग जो है आपकी आसानी से बन सकती है। एक तो सिलेक्शन लेना होता है, एक होता है सिलेक्शन लेना, और सिचुएशन सही रही, पेपर पलटते गए और इस तरह से हिट मारा कि बायोलॉजी में 73 मार दिया बॉटनी में और जीएस में 29 मार दिया, तो सोचिए आपकी रैंक हो सकती है। और रैंक जब हो जाएगी तो it means good. Mohammad Shamim ji, ji Shridhar Tiwari ji, उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का बेस्ट रहेगा। जीएस का बैच हम शीघ्र ही लॉन्च करेंगे, आपको जल्द ही इंफॉर्मेशन मिलेगी, आप बिल्कुल परेशान ना होइए। शीघ्र मान के चलिए कि शीघ्र ही आपके पास इसकी इंफॉर्मेशन मिलेगी जीएस के बैच की। और अब मुझे आप में से उम्मीद है कि आप में से इस बार बिहार के एग्जाम में जो लोग अपीयर होंगे, चाहे वो पीजीटी जूलॉजी से अपीयर होंगे, चाहे पीजीटी बॉटनी से अपीयर होंगे, जी, चाहे पीजीटी जूलॉजी से अपीयर होंगे, चाहे पीजीटी बॉटनी से अपीयर होंगे, अब आपका एक एम होगा कि हमें इतने क्वेश्चन चेस करना है कि हमें गुरु दक्षिणा देना है सर जी को 102। लेकिन जो है श्रीधर तिवारी जी कह रहे हैं 101 नहीं, और कोशिश करिएगा कि गुरुजी को दक्षिणा देना है 118 का। कितने का? 118 का। अगर ये दक्षिणा देने की आपने सोची है, अगर आप 108 पहुंच गए तो हम समझ जाएंगे कि आपने 118 चेस किया है। जिंदगी में हर वर्क के लिए एक जो है आपके पास चेजिंग गेम होना चाहिए। आज से आप में से जो लोग बिहार जा रहे हैं उनके दिमाग में एक बात होनी चाहिए, प्रिपरेशन इतने लेवल की करना है, प्रिपरेशन इतने लेवल की करना है कि अब नाम भी कमा लेना है। 108 की चेजिंग पर चलना है और अगर 108 पहुंच जाते हैं तो ये सोचिएगा कि जब आप अपने channel the bio and civil junctions पर आएंगे तभी हम आपको रूबरू कराएंगे। अदरवाइज हम आपका रोल नंबर या बिना रोल नंबर के केवल नाम और जो है फोटो या बिना फोटो के हम आपको कोई भी यहां से शो नहीं करेंगे। हम आप जब तक हमसे मिलने नहीं आएंगे तब तक ये मान के चलिए कि बायो जंक्शन पर आपकी फोटो, आपका रोल नंबर नहीं चलेगा। क्लास के माध्यम से हम आपका नाम ले सकते हैं और नाम बता सकते हैं। तो अगर आप टॉपर लिस्ट में पहुंचे, नहीं पहुंचे, किसी रैंक पर रह गए, तो आप जब आएंगे तो आपको रूबरू कराएंगे, जैसे मेरा की प्लान चल रहा है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग आज से इस मकसद पर काम करेंगे कि चेजिंग गेम को अटेम्प्ट करेंगे। डन जी, सभी लोग रेडी? कितने लोग हैं जो इसे चेज कर सकते हैं, बताने की कोशिश करिएगा। आप में से कितने लोग हैं जो इसे चेज कर सकते हैं? ओके, जिंदगी में जज्बा होना चाहिए जी, सब कर सकते हैं, गिरेंगे फिर उठेंगे, लेकिन हार नहीं मानेंगे। मुझे लगता है कि इस बार बिहार एग्जाम देने हमारे वो धुरंधर जा रहे हैं जो कुछ कर सकते हैं, करने का प्लान ठान सकते हैं जी। उम्मीद करते हैं कि सभी लोग जी बिल्कुल clear. Shridhar Tiwari ji, Vandana Thakur ji, sir photo display करना ही करना भी स्टार्ट करें जो क्वालिफाई करते हैं। नहीं वंदना जी, हम आपको बुला सकते हैं और आपको पता है कि आपके बैच से कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, किसका किसका हुआ है, ये सारी बातें आप लोग जानते हैं, इसमें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। क्लियर? उम्मीद करते हैं कि सभी लोग तैयार हैं। अगर सभी लोग तैयार हैं तो आज आपको एक तोहफा भी मिलना चाहिए। तोहफा ये है बायो वर्षा की। जी, आज को से आपको एक तोहफा भी है, बायो वर्षा। बायो वर्षा एक मेरा प्लान है। जैसे आज सुबह बारिश हो रही थी, तो सुबह बारिश हो रही थी तो क्लास हमने नहीं लिया, क्योंकि ओम सर ने कहा कि सर जी जाने दीजिए बारिश तेज हो रही है।
जी है, तो जाने दीजिए। लेकिन अब हमने सोचा है कि जिस दिन बारिश होगी उस दिन आप सभी लोग अपने मोबाइल को 8 ए एम पर ऑन करेंगे जरूर, 8 बजे ऑन करेंगे और लाइव क्लास में आएंगे और लाइव क्लास में आपको एक क्लास मिलेगी जिसे बायो वर्षा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? बायो वर्षा के नाम से जानते हैं। और इस बायो वर्षा के नाम से हम सभी लोग क्लास में प्रेजेंट होंगे जी। हम सभी लोग जी, हम सभी लोग इसमें उपस्थित होंगे जी। उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें क्लियर। बायो वर्षा के लिए हम सभी लोग मिलेंगे और उसमें हम आपसे बायो वर्षा की बात करेंगे और बायो वर्षा में मेरी पूरी कोशिश होगी कि जो भी टॉपिक उठाएंगे, आजकल मेरा टारगेट चल रहा है कि 31 पॉइंट्स में एक टॉपिक कवर, 31 पॉइंट्स एक चैप्टर कवर, 32 पॉइंट्स दूसरा चैप्टर कवर। जी, आपके लिए एक अलग से थोड़ा सा काम करने का मन किया कि बायो वर्षा हो तो बायो वर्षा में हम सभी लोग जरूर मिलेंगे। आप सभी लोग क्लास ओपन करके देखिएगा, क्योंकि आप में से ज्यादातर लोग टीचर हैं और वो टीचर जो हैं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, जो बेहद इंपॉर्टेंट हैं, अपने स्कूल नहीं जा पाते, तो उनके लिए ये क्लास शुरू हो जाएगी। क्लियर जी? तो हम दोनों लोग अपने अपने काम पर फोकस करते हैं। लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन टेक्स प्लेस। अगला क्वेश्चन है 116 नंबर पर कि लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन होता है फ्रूट्स में, वुडी स्टेम्स में, लीव्स में, more than one of the above में। तो आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि सर जी लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन ये स्टेम में देखने को मिलता है, लीव्स में स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन देखने को मिलता है, तो वुडी, वुडी स्टेम में हमें लेंटिकुलर ट्रांसपिरेशन देखने को मिलता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है an example of parasitic plant that is also strictly epiphytic is. इसमें से कौन सा प्लांट है? अच्छा क्वेश्चन है। An example of parasitic plant that is also strictly epiphytic, जो एपिफिटिक भी होता है, मतलब पैरासिटिक तो होता ही है, साथ में एपिफिटिक भी होता है, वो कौन सा है? कौन सा पैरासिटिक प्लांट है जो एपिफिटिक भी होता है? कस्क्यूटा के बारे में आप सभी लोग जानते हैं कि इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग टोटल स्टेम पैरासाइट के नाम से जानते हैं। ओराबैंकी को हम लोग रूट पैरासाइट के नाम से जानते हैं और जो विस्कम है ये पैरासाइट के साथ साथ एपिफिटिक भी होता है। Viscum is the right answer. Viscum की कुछ स्पीसीज हैं जो पैरासिटिक के साथ साथ एपिफिटिक भी होती हैं। I hope so कि आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा कि इसका सही आंसर है कौन? इसका सही आंसर है विस्कम। याद करके रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118।
Which among the following is an asexual mode in bryophytes? Bryophytes में असेक्सुअल मोड में कौन आता है? इसमें से कौन है जो असेक्सुअल मोड में आता है? जेमा कप का फॉर्मेशन वो भी असेक्सुअल मोड में आता है, बडिंग ये भी असेक्सुअल मोड में आता है, पैराफिटिक ये भी आता है। इसका मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा more than one of the above. इसका सही आंसर हो जाएगा more than one of the above. आप में से लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा, more than one of the above is the right answer. उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर। The archegonia, archegonia से कई सारे क्वेश्चन हैं। The archegonia of Funaria is distinguished from that of Pinus by the structure of, कह रहे हैं कि पाइनस से ये डिस्टिंग्विश्ड है किस आधार पर? तो आप बताएंगे सर जी इसमें लॉन्ग नेक होती है, सेवरल नेक कैनाल सेल होती है, स्टॉक्ड वेंटर होते हैं। इसका मतलब इसका सही आंसर है D is the right answer. More than one, ये जो डिफरेंशिएट है पाइनस से ये मोर देन वन कंडीशन पर है। किस कंडीशन पर है? मोर देन वन कंडीशन पर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है pigment phycocyanin and phycoerythrin are found in. काफी अच्छा क्वेश्चन है कि पिगमेंट फाइकोसाइनिन और फाइकोएरिथ्रिन ये पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो आप बताएंगे सर जी ये क्लोरोफाइसी में नहीं पाया जाता, ये साइनोफाइसी में पाया जाता है, रोडोफाइसी में पाया जाता है। इस आधार से आप कह सकते हैं the right answer will be, आप बताएंगे more than one of the above, या फिर आपका केवल एक आंसर। अगर मोर देन वन ना दिया होता तो आप सभी लोग साइनोफाइसी ठीक करते हैं जी। अगर ये ना दिया होता तो साइनोफाइसी ठीक होता, लेकिन अगर ये दिया है तो आप इसका आंसर डी कर सकते हैं, D is the right answer. Afreen Bano ji, Komal Bhargava ji, Mata Deen ji, वालेकुम अस्सलाम, सोनम राजपूत जी, संगीता सिंह जी, मंजू कुमारी जी, कैसी पढ़ाई चल रही है मंजू जी, वंदना ठाकुर जी, राजेंद्र कुमार जी, राजेंद्र जी कैसी पढ़ाई चल रही है, श्रीधर तिवारी जी। साइनोफाइसी इसका बेस्ट ऑप्शन है, अगर इसमें नहीं दिया है तो ये डी भी आंसर हो सकता है, लेकिन जब डी मोर देन वन वाला ऑप्शन नहीं रहेगा तो उस केस में आप साइनोफाइसी टिक करिएगा। Enzymes have very narrow optimum for, enzyme के पास बहुत ही नैरो ऑप्टिमम होता है, किस केस में, किस केस में इसके पास नैरो ऑप्टिमम होता है? तो आप बताएंगे लाइट के केस में नहीं सर, टेम्परेचर के केस में नहीं सर, पीएच के केस में। यहां पर एक टर्म लिखा है narrow optimum for, this is only for very narrow optimum, this is only for pH मान। ये आप केवल और केवल पीएच मान को फोकस करता है। अभिमन्यु जी स्वागत है, श्रद्धा जी, दुआ जी, अंकिता जी, क्लियर? उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर।
The most abundant inter intracellular cation is, most abundant intracellular cation कौन सा है, ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला मोस्ट अबंडेंट इंट्रासेलुलर कैटायन। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। मोस्ट अबंडेंट कौन होता है? मोस्ट अबंडेंट है पोटेशियम। मोस्ट अबंडेंट कैटायन कौन सा है? मोस्ट अबंडेंट कैटायन है पोटेशियम। और पोटेशियम के साथ आपको लोगों को याद होगा स्टोमेटा को ओपन करता है, बंद करता है, ये पोटेशियम है, most most important. Stomata closing और ओपनिंग में हेल्प करता है। एक अच्छा सा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, which one of the following is wrongly matched? इसमें से कौन है जो रॉन्गली मैच्ड है? रूट प्रेशर गटेशन को जनरेट करता है, आप बताएंगे यस सर वो वाला डायग्राम याद है। पक्सीनिया स्मट कॉज करता है, आप बताएंगे सर जी स्मट कॉज करता है अस्टिलागो। कौन कॉज करता है? अस्टिलागो कॉज करता है, इसलिए यही गलत है। रूट में एक्सार्क प्रोटोजाइलम होते हैं, बिल्कुल सही है। स्टेम में इंडार्क होते हैं। इसका गलत आंसर कौन सा है? पक्सीनिया, जो कि ये बिल्कुल बिल्कुल गलत है, यहां पर स्मट नहीं होगा। पक्सीनिया जो है स्मट नहीं कॉज करती, स्मट कॉज करता है अस्टिलागो। कौन कॉज करता है? अस्टिलागो कॉज करता है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। रस्ट कॉज करता है, बिल्कुल सही है, पक्सीनिया रस्ट कॉज करता है। Synthesis of food in C four pathway occurs in chlorophyll of, भैया बताइएगा synthesis of food C four pathway में सिंथेसिस ऑफ फूड कहां होता है? आप बताएंगे सिंथेसिस ऑफ फूड होता है बंडल ऑफ शीथ में, इसमें मीजोफिल सेल्स में नहीं होता, no option of mesophyll cells. Synthesis of food कहां होता है? सी फोर प्लांट में। सी फोर प्लांट की बात करें, कैम प्लांट की बात करें, तो इसमें सिंथेसिस ऑफ फूड कहां होता है? बंडल ऑफ शीथ में होता है। क्वेश्चन देख करके आपके अंदर एक एनर्जी ज्वाला के रूप में आ रही होगी, लेकिन वो एनर्जी जो ज्वाला के रूप में आ रही है वो आपके लिए चेजिंग है। आपकी बिहार 108 पार, आपकी बिहार 108 पार, ध्यान रहे, नहीं भूलना है, आपकी बिहार 108 पार। Done ji. The common characteristics between bryophytes and pteridophytes. Bryophytes और टेरिडोफाइट्स में कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है? वैस्कुलराइजेशन होता है, इंडिपेंडेंट स्पोरोफाइट होते हैं, या water for fertilization. Common characteristics होता है कि दोनों के लिए वाटर जो है फर्टिलाइजेशन के लिए आवश्यक होता है। Water for fertilization, this is the common characteristics. ये कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स होगा वाटर फॉर फर्टिलाइजेशन। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 126 आपकी स्क्रीन पर।
आसान सा question, which of the following pairs is not correctly matched. इसमें से कौन सा पेयर है जो करेक्टली मैच्ड नहीं है? नॉट करेक्टली मैच्ड, कौन सा पेयर है जो करेक्टली मैच्ड नहीं है? एब्सिसिक एसिड स्टोमेटा को खोल बंद करता है, सही है। जिब्रेलिक एसिड लीफ फॉल कराता है, नहीं, ये लीफ फॉल रोकता है। साइटोकाइनिन सेल डिवीजन कराता है, तो इसका रॉन्ग क्या है? जिब्रेलिक एसिड जो है ये लीफ फॉल नहीं कराता, ये लीफ फॉल को रोकता है, एब्सिशन को रोकता है। और सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा सर इसका बी रॉन्ग है। कौन सा रॉन्ग है? बी इज रॉन्ग। और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, याद आ रहा होगा, साइटोकाइनिन, इथाइलिन, जिब्रेलिन और जो है ऑक्सिन और जो है abscisic acid. Which of the following is flagellated alga? इसमें से कौन है जो फ्लैजिलेटेड एल्गा है? कुछ लोग इसका सही सटीक आंसर देंगे। फ्लैजिलेटेड एल्गा कौन सा है, बताने की कोशिश करिएगा कौन सा एल्गा है जो फ्लैजिलेटेड है। ये अच्छा सा क्वेश्चन था, लेकिन कुछ लोगों से धोखे से ये गलत हो सकता है जी। क्लेमाइडोमोनास है, यूलोथ्रिक्स है, या फिर स्पाइरोगायरा है, या more than one of the above. जी अच्छा सा क्वेश्चन था और उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों का सटीक आंसर आ रहा होगा कि इसका केवल और केवल करेक्ट आंसर कौन सा होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा क्लेमाइडोमोनास। केवल और केवल ये क्लेमाइडोमोनास है जो कैसा होता है, जो फ्लैजिलेटेड होता है। डन, ये केवल क्लेमाइडोमोनास है। लेकिन कुछ लोग सोचे होंगे यूलोथ्रिक्स का गैमीट, स्पाइरोगायरा का गैमीट, जैसे गैमीट सोचे होंगे, इनका आसान सा क्वेश्चन चला गया होगा। यहां पूछा है कौन सा फ्लैजिलेटेड एल्गा है, एल्गा बोले तो Chlamydomonas ji. Next question, amino acid binding site to of tRNA. भैया कौन सा अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड टीआरएनए का बाइंडिंग साइट कौन सा होता है? आप लोगों को बहुत अच्छे से याद होगा, हमने बताया था बाइंडिंग साइट कौन सा होता है, सीसीए। कौन होता है? थ्री डैश एंड पर सीसीए होता है जो बाइंडिंग साइट होता है। उम्मीद करते हैं everyone clear, no doubt at all, किसी को किसी भी तरीके की समस्या नहीं होगी। Total ATP production during EMP pathway, total ATP production during EMP pathway is, total ATP production कितना होता है हर कोई जानता है, इसका सही आंसर है 8 एटीपी। टोटल एटीपी प्रोडक्शन कितना होता है, उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों को पता है कि टोटल एटीपी प्रोडक्शन जो होता है वो 8 एटीपी होता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 130। एक एक क्वेश्चन आप देखते जाते हैं और आपको खुशी होती है। न जाने कितनी बार आपको बताया है कि मार्सिलिया में एम्फीफ्लोइक होता है। कैसा होता है? एम्फीफ्लोइक।
स्टील पाई जाती है मार्सिलिया में। इसका मतलब यहां पूछा है एक्टोफ्लोइक किसमें पाई जाती है? एक्टोफ्लोइक तो मार्सिलिया में नहीं पाई जाती, एडियंटम में भी नहीं पाई जाती। और उम्मीद करते हैं आप सभी का सटीक आंसर आना चाहिए कि ये किसमें पाई जाती है। तो आप सबका सही आंसर आएगा इसका गलत, मतलब नन ऑफ the above, इसमें से किसी में नहीं पाई जाती। एक्टोफ्लोइक है जी, एम्फीफ्लोइक जो है ये आपकी पाई जाती है किसमें? मार्सिलिया में। लगा था कि ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन आपसे पूछा है ये स्टील किसमें पाई जाती है, तो इसका सही आंसर है none of the above. None of the above is the right answer. दोस्तों आप में से जितने लोगों ने आज श्योर टेस्ट सीरीज में एडमिशन लिया है, आज कई सारे लोगों का श्योर टेस्ट सीरीज में एडमिशन हुआ है, तो उनको थोड़ी सी जानकारी देनी है कि आप श्योर टेस्ट सीरीज, जो आपका श्योर टेस्ट सीरीज बैच है, उसमें हमने 12,250 प्रश्न कराए हैं। आप सभी लोग देखिएगा तो श्योर टेस्ट सीरीज में पहला पीडीएफ जो है वो आप लोगों के लिए है, इसको आप सॉल्व करेंगे। दूसरा पीडीएफ भी आप लोगों के लिए है क्योंकि उस दिन कोई छुट्टी हो गई थी। तीसरे पीडीएफ को हमने सॉल्व कराया है, तीसरे पीडीएफ को हमने सॉल्व कराया है। लगभग 2 घंटे 20 मिनट की क्लास है, 2 घंटे 20 मिनट की क्लास है, जिसमें हमने 125 क्वेश्चन का पोस्टमार्टम किया है। फिर चौथा पीडीएफ आपके पास है, फिर पांचवें को फिर हमने सॉल्व कराया है, फिर उसी दिन से हमने 2 क्लास कर दी है, एक्सप्लेनेशन 1, एक्सप्लेनेशन 2, मतलब एक क्लास लगभग 1 घंटे 10 मिनट की, एक क्लास 1 घंटे 10 मिनट की, सुबह शाम करके हमने क्लासेस लिया है। तो आप सभी लोग घबराइएगा नहीं, लगभग 90 क्लासेस हैं। 90 क्लासेस मतलब ये मान के चलिए कि कम से कम 4 महीने लगा है इसको सॉल्व कराने में, और 6 महीने के टारगेट पर यह बैच की तरह फिनिश हुआ है। पूरी ईमानदारी के साथ सारी क्लासेस को कंप्लीट करिएगा, और सारी क्लासेस में हमने हर ऑप्शन को एक्सप्लेन किया है जैसे एक्सप्लेन करते आते हैं, तो आप लोग कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर कोई कंफ्यूजन होता है तो eight seven five six seven zero three five double eight पर आप लिखकर भेजिएगा, हम आपको उसका सॉल्यूशन भी बता देंगे। तो जरूरी था थोड़ा सा ये। आइए आगे चलते हैं, next question, question number 131, the most primitive member in which roots are not present. कह रहे हैं कि मोस्ट प्रिमिटिव नंबर कौन सा है? The most primitive members in which roots are not present, जिसमें रूट प्रेजेंट नहीं होते। आप बताएंगे सर जी साइलोटम भी प्रेजेंट नहीं होता, राइनिया में भी प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन साइलोटम जो है प्रिमिटिव नहीं है, राइनिया जो है मोस्ट प्रिमिटिव है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा राइनिया। इसका सही आंसर हो जाएगा राइनिया, और Rhynia is the right answer. सभी लोग बताने की कोशिश करिएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा राइनिया, और Rhynia is the right answer. और उम्मीद करते हैं कि आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा राइनिया। एक बात ध्यान रखिएगा कि जो साइलोटम है ना, साइलोटम भी इसी कैटेगरी में आता है।
एक बात याद रखिएगा, साइलोटम में भी रूट नहीं होता है, लेकिन यहां पर एक शब्द लगा हुआ है मोस्ट प्रिमिटिव मेंबर। कौन सा मोस्ट प्रिमिटिव मेंबर है? इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा Rhynia. Next question 132, the arrangement of chromosome in the order of decreasing length is termed as. Arrangement of chromosome, chromosome का arrangement, chromosome number 1, chromosome number 2, chromosome number 3, 4, हमने इसको अरेंज कर दिया। अरेंज करने के बाद आपसे कहा व्हाट इज दिस, आपने कहा sir ji this is karyotype. ये क्या है? ये कैरियोटाइप है। हमने आपसे कहा इसकी एक सेल्फी ले लो, आपने इसकी सेल्फी ले लिया। जब आपने इसकी सेल्फी ले लिया तो this selfie is called ideogram. इसकी इस सेल्फी को इडियोग्राम कहते हैं। इसकी इस सेल्फी को इडियोग्राम कहते हैं। पहले आप इसका कैरियोटाइप ढूंढते और जब आपको कैरियोटाइप ना मिलता तब आप क्या ढूंढते? तब आप ढूंढते इसका इडियोग्राम। इडियोग्राम क्या है? इडियोग्राम इसकी फोटो है। इडियोग्राम क्या है? इडियोग्राम इसकी फोटो है। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों को क्लियर समझ गए जी। इडियोग्राम क्या है? अगर कैरियोटाइप होता, इडियोग्राम होता तो आंसर हो जाता मोर देन एबव। समझ आया जी? आज आपको समझ आया? सच्ची सच्ची बताइएगा, आज ही आपको समझ में आया ना कि कैरियोटाइप क्या होता है, इडियोग्राम क्या होता है? एकदम सच्ची बताइएगा। आपने न जाने कितनी बार पढ़ा है, लेकिन आप एकदम सच सच बताइएगा कि आज ही आपको पता चला ना कि इडियोग्राम क्या होता है, कैरियोटाइप क्या होता है। एकदम सच बताइएगा, झूठ आपका बर्दाश्त नहीं होगा। टेल मी। और उम्मीद करते हैं कि आप सच बताएंगे, अदरवाइज आप हमेशा याद करते थे कि होगा कैरियोटाइप हो जाएगा, इडियोग्राम हो जाएगा, लेकिन आज आपको पता चला कि कैरियोटाइप और इडियोग्राम में क्या फर्क होता है। जी शंभवी शुक्ला जी, उम्मीद करते हैं समझ आया होगा और समझ आना चाहिए। अभी तो आप बायो वर्षा में आइए, फिर बताते हैं। What is common in all three Funaria, Dryopteris and Ginkgo? इन तीनों में क्या कॉमन है? What is common in all three Funaria, Dryopteris, Ginkgo? क्या कॉमन है आप बताएंगे? इनमें कॉमन है प्रेजेंस ऑफ आर्चिगोनिया। इन तीनों में आर्चिगोनिया प्रेजेंट होती है, दिस इज कॉमन। क्या कॉमन है? इन तीनों में आर्चिगोनिया प्रेजेंट होती है, दिस इज कॉमन। यही कॉमन है कि इन तीनों में आर्चिगोनिया प्रेजेंट होती है। True nucleus absent in, true nucleus किसमें एब्सेंट होता है?
True nucleus absent in, true nucleus किसमें एब्सेंट होता है? म्यूकर में, वाउकेरिया में या वॉलवॉक्स में? आप बताएंगे सर जी म्यूकर, म्यूकर में तो न्यूक्लियस होता है। वाउचेरिया, इसमें तो सर जी बड़ा न्यूक्लियस होता है, इसका स्ट्रक्चर याद है ना, ये वाउचेरिया वाला स्ट्रक्चर, ये तो बहुत ज्यादा न्यूक्लियस होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, तो ये भी नहीं। वॉलवॉक्स में सर जी होता है, इसका मतलब इसका आंसर है नन ऑफ the above. इसका आंसर हो जाएगा ई। इसका आंसर हो जाएगा राजेश जी, इसका आंसर हो जाएगा ई। अभिमन्यु निषाद जी क्लियर, उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 135 आपकी स्क्रीन पर। Which of the following statement is wrong, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है? Agar agar is obtained from Gelidium, agar agar जो होता है वो जेलिडियम से प्राप्त होता है। Alginin, algin and carrageenan are product of alga, बिल्कुल सही है। Mannitol is stored food in Rhodophyceae, आप बताएंगे सर जी रोडोफाइसी में तो जो है कौन होता है जी, रोडोफाइसी में कौन होता है? तो आप सभी को याद होगा कि रोडोफाइसी में मैनिटॉल नहीं होता, मैनिटॉल जो होता है ये होता है फियोफाइसी में। तो रोडोफाइसी में कौन होता है? तो रोडोफाइसी में फ्लोरिडन स्टार्च होता है। देखिए सभी लोगों का कमेंट आ रहा है कि फ्लोरिडन स्टार्च होता है। तो मैनिटॉल किसका हो जाएगा? मैनिटॉल फियोफाइसी का हो जाएगा। और गलत आंसर किसका हो जाएगा? गलत आंसर हो जाएगा आपका सी। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को। Krebs cycle is called, Krebs cycle को क्या कहते हैं? आप भी खुश हो गए। क्रेब्स साइकिल को क्या कहते हैं? देखिए क्वेश्चन, इसे टीसीए साइकिल कहते हैं, इसे सिट्रिक साइकिल कहते हैं, इसे टीसीए का फुल फॉर्म लिख दिया है, ट्राई कार्बोक्सिलिक साइकिल कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा मोर देन एबव। इसीलिए तो हमने आपसे कहा है अब की बार बिहार 108 पार, अब की बार बिहार 108 पार जी। अब की बार आपको क्या काम करना है, इसी को देखते हुए अब की बार आपको ये काम करना है, ये काम अब की बार आपको करना है। अब की बार बिहार 108 पार। कप्पा पार्टिकल का नाम सुनते हैं तो हमें भी बहुत खुशी होती है। जैसे ही ये कप्पा पार्टिकल आता है मुझे पैरामीशियम याद आता है, और पैरामीशियम के साथ साथ फिर उसका साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस याद आता है। जैसे ऐसे समझिए जैसे कफर सेल आता है तो कफर सेल से मुझे लीवर याद आता है, और जब लीवर याद आता है तो उसका फैगोसाइटिक नेचर याद आता है। ऐसे कप्पा पार्टिकल में तो इसको पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी, आप सभी लोग kappa particle, paramecium, cytoplasmic inheritance आपको याद करके रखना है। मतलब कुछ ऐसी चीजें हों जो बायोलॉजी में आपको क्या करें, आपको फोकस्ड करें कि आपका नाम ये है, आप इतनी चीजें जानते हैं। Mark the gymnosperm plant in which archegonia is absent. उस जीनो, उस जिम्नोस्पर्म प्लांट का नाम बताइए जिसमें आर्चिगोनिया एब्सेंट होती है। बच्चा बच्चा जानता है सर जी ये नेटम है जिसमें एब्सेंट होती है, ये निटेल्स का है जो जिम्नो को एनजीओ से जोड़ने की कोशिश करता है, इसमें आर्चिगोनिया एब्सेंट होती है, और जिसमें जिसमें आर्चिगोनिया एब्सेंट होती है वो यही है। आर्चिगोनिया किसमें एब्सेंट होती है? तो जो है कुमकुम दुबे जी, ऋचा सक्सेना जी, अंकिता मौर्य जी, उपासना चौहान जी, श्रद्धा मिश्रा जी और रंजीत जी। अभी आप लोगों ने देखा रंजीत जी क्या कमेंट कर रहे थे, और राकेश कुमार जी, संजय संजय कुमार जी, और जो है आप कह सकते हैं कि नेहा तिवारी जी, ये सभी लोग, और जो है सोनी निषाद जी अगर चुपके से हैं तो सोनम राजपूत जी, ये सभी लोग जानते हैं आर्चिगोनिया मतलब A for archegonia, A for absent. किसमें एब्सेंट होता है? ए फॉर एल्गा, एल्गा में एब्सेंट होता है। A for angiosperm, angiosperm में एब्सेंट होता है। और इसका कजिन कौन है? इसका कजिन है फंजाई, फंजाई में एब्सेंट होता है। और याद रखेंगे कि जिम्नो है, जिम्नो की खास बात है कि इसका नाम है नेटम। क्या नाम है? नेटम। इस नेटम में भी एब्सेंट होता है, इस नेटम में भी एब्सेंट होता है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से ये बात जानते हैं जी। गौतम यशपाल जी, शुभम रिंकू जी, अंकिता जी, कुमकुम दुबे जी, नेटम, एल्गा, एंजियोस्पर्म और जो है फंजाई भी याद करिएगा। Alga, fungi, gymno, angio, gymno में नेटम और एनजीओ। समीना शेख जी, आफरीन जी, त्रिशा अमरीश यादव जी, ऋचा सक्सेना जी, अभिमन्यु जी, निकिता गुप्ता जी, संगीता सिंह जी, मधु यादव जी, प्राची सिंह जी। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को क्लियर जी। डन एंजियोस्पर्म में जी। आइए चलते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 139 आपकी स्क्रीन पर। The organism separated by geographically geographical barrier. भैया ये तो आपको शायद किसी और एग्जाम में भी देखने को मिला था, जियोग्राफिक, हाँ जीआईसी में जियोग्राफिकल बैरियर से जो सेपरेट होता है, भैया जो जियोग्राफी से सेपरेट होता है ना, उसे क्या कहते हैं? उसे एलोपैट्रिक कहते हैं। क्या कहते हैं? एलोपैट्रिक पॉपुलेशन कहते हैं। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक का मामला क्लियर होगा और करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Hydrophytes with both hydrophytic and xerophytic trait, इसमें से कौन है जिसके पास हाइड्रोफिटिक और जीरोफिटिक दो ट्रेट होता है? कौन है भैया जो हाइड्रोफाइट्स भी होता है और जीरोफाइट भी होता है, दोनों ट्रेट कौन रखता है?
दोनों ट्रेड कौन रखता है? अगेव ये जीरोफिटिक होता है, कहां पढ़े थे? कैम प्लांट में। नेरियम ये कनैर है, जीरोफिटिक होता है। वैलिसनेरिया ये हाइड्रोफिटिक होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा नन ऑफ the above. इसका सही आंसर हो जाएगा नन ऑफ the above. और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का क्लियर होना चाहिए, none of the above, none of the above is the right answer. 141 number question पर चलते हैं। The most resistance biological material, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Most resistant, most resistant biological material is, इसमें से कौन है जो मोस्ट रेजिस्टेंट बायोलॉजिकल मटेरियल है? लिग्निन रेजिस्टेंस तो देता है, इंडोडर्मिस में पाया जाता है, सुबेरिन इंडोडर्मिस में पाया जाता है, स्पोरोपोलेनिन ये पॉलन ग्रेन में पाया जाता है, और पॉलन ग्रेन दो लेयर की बनी होती है, इक्साइन और इंटाइन। इक्साइन जो होता है वो स्पोरोपोलेनिन का बना होता है, जिसके कारण इसका प्रिजर्वेशन होता है, इसका प्रिजर्वेशन होता है और ये जल्दी खराब नहीं होने देता। इसका सही आंसर हो जाएगा स्पोरोपोलेनिन। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होना चाहिए स्पोरोपोलेनिन। लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है sporopollenin is the right answer. भैया बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए resin duct of gymnosperm system, resin duct जो जिम्नोस्पर्मस स्टेम में पाए जाते हैं वो किसके एग्जाम्पल हैं? वो एग्जाम्पल हैं साइजोजीनस कैविटी के। किसके? लाइसोजीनस नहीं, साइजोजीनस कैविटी के हैं जी। वो किसके एग्जाम्पल हैं? रेजिन्स जो हैं ये साइजोजीनस कैविटी के एग्जाम्पल हैं। और उम्मीद करते हैं आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। An example of Pasteur effect याद है? पास्चर साहब ने ट्रांसपिरेशन वाले में अपना एक इफेक्ट दिया था जिसे पास्चर इफेक्ट कहते थे। उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट सैक्रोमाइसिस पर किया था, ईस्ट पर किया था, और आशा करते हैं कि आप सभी लोगों को याद होगा। ये experiment was based on yeast, Saccharomyces पर आधारित था, और सभी का करेक्ट आंसर होना चाहिए। सर इसका सही आंसर हो जाएगा जी सैक्रोमाइसिस और ईस्ट, पास्चर इफेक्ट याद आया जी। लुइस पास्चर आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले हैं। कोकेन, अगर कोई व्यक्ति कोकेन का नशा करता है, अगर कोई व्यक्ति कोकेन का नशा करता है तो ये आपके किस न्यूरोट्रांसमीटर को डिस्टर्ब करता है? तो आप बताएंगे सर जी ये हमारे डोपामाइन को डिस्टर्ब करता है। कोकेन जाकर के किसको डिस्टर्ब करता है? डोपामाइन को। और याद रखिएगा where it is dopamine, this is dopamine, ये है डोपामाइन, और इसका करेक्ट आंसर होगा ये किससे इंटरफेयर करता है? डोपामाइन से इंटरफेयर करता है। किससे? डोपामाइन से इंटरफेयर करता है। उम्मीद करते हैं done well. Sakshi Bharti ji, the walking fern is so named because, कितनी बार ये क्वेश्चन आया है।
जो थोड़े से अच्छे वाले क्वेश्चन हैं सब प्रैक्टिस में हैं आपके। The walking fern is so named because, walking fern का नाम वॉकिंग फर्न क्यों पड़ा? इसलिए पड़ा क्योंकि ये प्रोपोगेट करता है किससे? वेजिटेटिवली प्रोपोगेट करता है दोस्तों लीफ टिप से, इसीलिए इसको वॉकिंग फर्न के नाम से जानते हैं। इसको किसके नाम से जानते हैं? इसको वॉकिंग फर्न के नाम से जानते हैं। और उम्मीद करते हैं कि लीफ टिप्स से ये क्या करता है? वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करता है, इसलिए इसे हम लोग वॉकिंग फर्न के नाम से जानते हैं। Polyembryony seen in Cycas is, Cycas में जो पॉलीएम्ब्रियोनी देखी जाती है उस पॉलीएम्ब्रियोनी को क्या कहते हैं? जी, साइकस में, साइकस में जो पॉलीएम्ब्रियोनी देखी जाती है उस पॉलीएम्ब्रियोनी को क्या कहते हैं? उस पॉलीएम्ब्रियोनी को किस नाम से जानते हैं? आपके पास ऑप्शन है potential true polyembryony, cleavage polyembryony, adventitive polyembryony, more than one. जो आयोग है उसने आंसर दिया है पोटेंशियल ट्रू पॉलीएम्ब्रियोनी के नाम से जानते हैं, लेकिन इसका आंसर ये भी सही है एडवांटेटिव पॉलीएम्ब्रियोनी। तो इसके दो ऑप्शन में थोड़ा सा डाउट है। इसका पहला ऑप्शन आयोग ने दिया है कि इसका सही आंसर है ए, आयोग ने इसका सही आंसर दिया है ए, लेकिन इसका सी आंसर भी सही है। क्लियर? तो इसका ए एंड सी दोनों पर है, आपके एग्जाम में जैसा होगा वैसे करिएगा। Which of the following is saprophytic angiosperm? Which of the following is saprophytic angiosperm? इसमें से कौन है जो सैप्रोफिटिक एंजियोस्पर्म है? कुछ लोगों ने एक नजर में इस क्वेश्चन को टिक कर दिया एगारिकस। जब घर, घर पर आए तो देखें Agaricus, this is fungi, how it is angiosperm, ये तो फंजाई है। लेकिन इसका सही आंसर है नियोटिया। कौन है? नियोटिया इसका correct answer. The correct answer is Neottia. इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर है नियोटिया, और इसे बर्ड नेस्ट के नाम से जानते हैं, जैसा कि कुमकुम जी ने बताया, इसे बर्ड नेस्ट के नाम से जानते हैं। Neottia is the right answer. The endosperm of gymnosperm is, gymnosperm का इंडोस्पर्म होता है, कैसा होता है? The endosperm of gymnosperm is, gymnosperm का एंडोस्पर्म होता है, आप बताएँगे हेप्लॉइड होता है, डायरेक्ट मेगास्पोर से बनता है, so this is haploid. 149 number question आपकी स्क्रीन पर। Which one of the following is considered as pioneer community in xerarch? ये क्वेश्चन देखते ही, जैसे ही आपने देखा होगा पायनियर कम्युनिटी, आप क्वेश्चन को छोड़ करके ढूँढने लगे होंगे लाइकेन कहां दिया है, और लाइकेन ढूंढ करके टिक कर दिया होगा।
कुछ तैयारी ऐसी ही होनी चाहिए कि जिसमें आप क्वेश्चन देख करके ऑप्शन को नाम से ढूंढें, जिसमें आप क्वेश्चन को देख करके ऑप्शन को नाम से ढूंढें कि ये ऑप्शन कहां है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों ने ऐसा ही किया होगा। रूट्स आर एब्सेंट, इसमें से किसमें रूट्स एब्सेंट होते हैं? भैया मायरियोफाइलम में रूट एब्सेंट होता है, बात सही है। सिराइटोफाइलम में रूट एब्सेंट होता है, यह भी बात सही है। यूट्रिकुलेरिया में रूट एब्सेंट होता है, यह भी बात सही है। इसका सही आंसर है इन सभी में स्टेम, इन सभी में रूट्स एब्सेंट होता है। तो इस तरीके से बॉटनी के लगभग 80 क्वेश्चन पूछे गए थे, बॉटनी के 80 क्वेश्चन पूछे गए थे। आप इन 80 प्रश्नों को देखे हैं, आपको समझ आया कि कोई प्रश्न ऐसा नहीं था जो धोखे में अगर गलत हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज आप लोगों का रिस्पॉन्स काफी अच्छा रहा, आप लोगों का रिस्पॉन्स काफी अच्छा रहा और बेहतर रहा। अब हम सभी लोग देखेंगे जूलॉजी के प्रश्न। सभी लोग तैयार रहिएगा। जूलॉजी के 80 प्रश्न में हम सभी लोग क्या करेंगे, अपना एक एम रखेंगे। आप लोग देखिएगा आप 80 में से कितने प्रश्न सही कर पा रहे हैं। वैसे 20 क्वेश्चन के बाद आपसे हम पूछेंगे कि 20 में आपका स्कोर क्या रहा। सभी लोग तैयार? जी। आप जैसा कि सभी लोग जानते हैं, आपकी अपनी संस्था the bio and civil junctions में टारगेट 24 का सेकंड बैच चल रहा है। सेकंड बैच में अभी हमने कल से, मतलब आप कह सकते हैं कल से, मंडे से, मंडे से हमने नॉन कॉर्डेटा का टॉपिक शुरू किया है जूलॉजी सेक्शन में। नॉन कॉर्डेटा का टॉपिक शुरू किया है जूलॉजी सेक्शन में और बॉटनी सेक्शन में मिनरल न्यूट्रिशन का टॉपिक शुरू किया है। तो आप में से जो लोग फोकस्ड हैं TGT, pgt, LT, GIC को, उनके लिए ये टारगेट 24 का सेकंड बैच बिल्कुल बेस्ट है। आप इसके साथ जुड़ करके 8 महीने तक लगातार अपने सिलेबस को बेहतरीन तरीके से कवर करें। और आप में से जिन लोगों ने आज क्लास को ज्वाइन किया है उन सभी लोगों को टाइम टेबल मिल गया होगा। कल मॉर्निंग में दस बज के पांच मिनट पर मिनरल न्यूट्रिशन की चौथी क्लास होगी और इवनिंग में नॉन कॉर्डेटा में आज हमने पोरीफेरा पढ़ाना शुरू किया है, पोरीफेरा का क्लासिफिकेशन पढ़ाया है। और आप जब पोरीफेरा का क्लासिफिकेशन सुनते हैं तो मैं आशा कर सकता हूं कि आपको पोरीफेरा के क्लासिफिकेशन में कुछ बातें याद आती हैं। जैसे एक साइंटिस्ट याद आते हैं रॉबर्ट ग्रांट, जिन्होंने पोरीफेरा टर्म दिया था। आप लोग हमें बताने की कोशिश करिएगा, पोरीफेरा को कहा गया था एनिमल्स नेचर ऑफ स्पंज। आप में से कौन है जो मुझे बताएगा कि कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने पोरीफेरन्स को कहा था एनिमल्स नेचर ऑफ स्पंज? जिसने पोरीफेरन में स्पंज को एनिमल्स नेचर बताया था वो कौन से साइंटिस्ट थे? देखिए समीना शेख जी का जवाब आ गया है, सर जी वो एलिस थे। बहुत अच्छी, very good Samina ji, really good. John Ellis थे, Neha Tiwari ji really good. Upasana Gautam ji Ellis थे सर, बहुत अच्छी। माता दीन जी, अनुराधा जी, श्रद्धा मिश्रा जी, उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें आप सभी लोगों की बेहतरीन तरीके से क्लियर। और जब आपको ऐसे याद आता है कि जॉन एलिस थे तो काफी अच्छा फील होता है। और जब आप नाम सुनते हैं रॉबर्ट ग्रांट का, किसका नाम सुनते हैं? जब आप नाम सुनते हैं रॉबर्ट ग्रांट का तो आप लोग कैसा फील करते हैं, एक बार बताने की कोशिश करिएगा। जब आप नाम सुनते हैं रॉबर्ट ग्रांट का तो रॉबर्ट ग्रांट ने पोरीफेरा को क्या कहा था? तो आप बताएंगे पोरीफेरा टर्म दिया था रॉबर्ट ग्रांट ने। रॉबर्ट ग्रांट ने पोरीफेरा टर्म दिया था। पोरीफेरा को तीन क्लासेस में बांटा गया था। तीन क्लासेस में कौन कौन से थे याद है? जिनको जिनको याद है थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। जिनको जिनको याद है थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कौन थे। पोरीफेरा टर्म दिया था रॉबर्ट ग्रांट ने और इसे तीन क्लास में बांटा गया था। वो क्लास तीन कौन कौन से थे? जी लगभग सभी लोगों के जवाब आने चाहिए। कितने लोगों को याद आ पा रहा है कि इसमें तीन क्लासेस कौन कौन सी थी? जिनको जिनको याद आ रहा है वो सभी लोग ध्यान रखें, बताने की कोशिश करें। तो मुझे लगता है कि आप सभी लोग बताने में सक्षम हैं कि सर जी एक क्लास था कैलकेरिया, कौन था? कैलकेरिया। एक क्लास था हेक्सैक्टिनिलिडा, कौन था? हेक्सैक्टिनिलेडा। एक क्लास था डेमोस्पॉन्जिया, याद आया? डेमोस्पॉन्जिया याद आया? डेमोस्पॉन्जिया। उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर जी याद आया होगा कि ये तीन क्लासेस थे। हाँ बहुत अच्छे, कैलकेरिया, हेक्सैक्टिनिलिडा और डेमोस्पॉन्जिया। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी को यह भी याद होगा कि हीमोसीला ये ऑर्डर था, हीमोसीला ऑर्डर था किसका? हेट्रोसिला ऑर्डर था किसका? उम्मीद करते हैं सभी को याद आ रहा होगा। सर जी ये कैलकेरिया का ऑर्डर था। क्यों बताया? क्योंकि आपको पता है कि सैटरडे को आपके रिवीजन बैच में क्लास होगी, सैटरडे को आपके रिवीजन बैच में क्लास होगी और जब रिवीजन बैच में क्लास होगी उसमें पोरीफेरा से संबंधित प्रश्न होंगे और उसमें जो है आपके मिनरल न्यूट्रिशन से संबंधित प्रश्न होंगे। तो आप सभी लोग आज से नॉन कॉर्डेटा की पोरीफेरा की कॉपी अपने पास रख लीजिए, अदरवाइज आपकी खैरियत नहीं है। सभी लोग अपनी कॉपी अपने पास रख लीजिए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी। हीमोस, हीमोसीला में ल्यूकोसोलेनिया आता है और कौन आता है? और आता है कैथराइना। कौन आता है? कैथराइना। कौन आता है? कैथराइना। याद रखिएगा कैथराइना आता है। और जब हेट्रोसिला की बात करते हैं तो इसमें कौन आता है? इसमें आता है आपका स्काइफा आता है और इसका भाई है ग्रेंशिया, और इस ग्रेंशिया को सैक स्पंज के नाम से जानते हैं, यह भी याद होना चाहिए। आपने नाम सुना है क्लियोना? आप में से कौन लोग हैं जो क्लियोना की कुंडली निकाल सकते हैं? क्लियोना नाम सुना है? क्लियोना, उम्मीद करते हैं आप लोगों ने नाम सुना होगा क्लियोना।
विनय मैनी जी, क्या प्रॉब्लम आपको हो गई है इस बारिश के मौसम में? इसे बोरिंग स्पंज के नाम से जानते हैं, ये तो सारी दुनिया जानती है। आपको ये जानना चाहिए सर जी, ये पर्ल इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाता है, पर्ल इंडस्ट्री, पर्ल इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाता है। आइए चलते हैं जूलॉजी के सेशन पर। तो जिन लोगों ने अभी तक अपने एडमिशन की प्रक्रिया नहीं पूरी की है वो सभी लोग eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। जूलॉजी का पहला प्रश्न था, 20 प्रश्न के बाद आपसे आपका बैक स्कोर पूछा जाएगा कि 20 में आपने कितने सही किए। हम ये मान करके ये पेपर सॉल्व करा रहे हैं कि आप सभी लोग 70 प्लस मारेंगे। देखते हैं ज्यादा स्कोर कौन करता है। डन, तैयार सभी लोग? आइए। HCl secreting cell of gastric gland, HCl को कौन सी गैस्ट्रिक ग्लैंड सिक्रीट करती है? बच्चा बच्चा जानता है sir, oxyntic cell is the right answer. तो सभी का करेक्ट आंसर होगा C is the right answer. Secretin stimulates the functioning of, secretin hormone है, पहला हार्मोन है, ये किसकी फंक्शनिंग को स्टिमुलेट करता है? तो सब लोग जानते हैं it stimulates the functioning of pancreas. ये किसकी, किसकी फंक्शनिंग को स्टिमुलेट करता है? ये पैंक्रियास की फंक्शनिंग को स्टिमुलेट करता है। ये पैंक्रियास की फंक्शनिंग को स्टिमुलेट करता है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन 73 आपकी स्क्रीन पर, आसान सा क्वेश्चन है। The functional unit involve in the absorption of digested food is. Functional unit जो इन्वॉल्व होती है एब्जॉर्प्शन ऑफ डाइजेस्टेड फूड में वो कौन सी है? तो आप बताएँगे that is villi. कौन सी है? ये विलाई है जो एब्जॉर्प्शन में मदद करती है। कौन है? विलाई है जो इंटेस्टाइन में होती है, स्टमक में होती है तो रोगी कहलाती है, स्टमक में होती है तो रूगे कहलाती है। Green colour of bile is due to, bile का हरा रंग किसके कारण होता है? हर कोई जानता है, biliverdin is the right answer. Green colour of bile is due to, bile का ग्रीन कलर किसके कारण होता है? तो जितने लोगों ने आंसर लगाया है बाइल वर्डिन, सभी लोगों का आंसर करेक्ट है कि बाइल वर्डिन के कारण इसका ग्रीन कलर होता है। Which enzyme digest protein at pH 1.6? कौन सा एंजाइम है जो 1.6 पीएच पर प्रोटीन का डाइजेशन करता है? 1.1.6 बोले तो आप सभी लोग जानते हैं, बेहतरीन तरीके से आपको याद है। अगर पीएच का मामला देखा जाता है तो पीएच का मामला कुछ इस तरह से चलता है। अगर पीएच का मामला देखा जाता है तो पीएच का मामला कुछ इस तरह से चलता है। यहां पर पीएच होता है कितना? 6.5 से 6.8 होता है। सेम पीएच यहां तक आता है, आमाशय में पहुंचता है तो 0.9 से पॉइंट जीरो पॉइंट नाइन से 1.5 या कुछ किताबें लिखती हैं 1.8 तक आमाशय में होता है। जैसे इंटेस्टाइन में आता है इसका पीएच जो होता है 7.2 से ऊपर चला जाता है। ये पीएच की कहानी होती है और पूछ रहा है कि 1.6 पर क्या होता है ये गेम, ये गेम होता है पेप्सिन। तो पीएच मान को बेहतरीन तरीके से ध्यान से याद करके रखिएगा, most most important. Carbohydrates are absorb in the form of, carbohydrates किस फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? Carbohydrates are absorb in the form of, carbohydrates किस फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? बच्चा बच्चा जानता है, it is absorb in the form of monosaccharide. किस फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है? ये मोनोसैक्राइड फॉर्म में एब्जॉर्ब होता है। एक क्वेश्चन है आपसे, पूछें, पहले 80 तक कर लीजिए फिर पूछते हैं। 80 नहीं, पहले 100 कर, मतलब जो है 20 कर लीजिए फिर पूछते हैं। Lacteals are connected with, lacteal किससे कनेक्टेड होते हैं? अगर आपसे पूछा जाए lacteals are connected with, lacteal किससे कनेक्टेड होते हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा lacteals are connected with absorption of fat. ये एब्जॉर्प्शन ऑफ फैट से कनेक्टेड होते हैं। सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा 78। In the process of transport of carbon dioxide which phenomenon occurs between RBC and plasma? RBC और प्लाज्मा के बीच कौन सा फिनोमिना होता है? सभी का आंसर आ रहा होगा chloride shift is the right answer. सभी का आंसर आ रहा होगा chloride shift is the right answer. उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर चल रहा होगा chloride shift is the right answer. Next question है 79, exchange of oxygen and carbon dioxide at the respiratory surface occurs through. कह रहे हैं कि एक्सचेंज ऑफ, बताने की कोशिश करिएगा, एक्सचेंज ऑफ पूछा जा रहा है कि exchange of, most most important है, exchange of oxygen and carbon dioxide, ये जो इनका एक्सचेंज होता है उसे क्या कहते हैं? This is called diffusion. Exchange of carbon dioxide and oxygen, oxygen and carbon dioxide at the surface is called diffusion. और उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, diffusion is the right answer. Next question है 80 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Krebs cycle is important for, Krebs cycle किसके लिए इंपॉर्टेंस रखती है? Krebs cycle importance for, Krebs cycle किसके लिए इंपॉर्टेंस रखती है? Oxidation of carbohydrate, oxidation of amino acid, no. Production of ATP, most most important, production of ATP by oxidative phosphorylation. इसका सही आंसर हो जाएगा सी। और आप में से जितने लोगों ने सी आंसर किया होगा जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, C is the right answer. Next question है 81, lymph differ from blood in possessing, lymph में पाया जाता है, आप बताएंगे सर जी ब्लड में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी दोनों पाया जाता है और लिम्फ में केवल और केवल lymph has only WBC, no RBC. Lymph में केवल और केवल डब्ल्यूबीसी होता है, इसमें कोई भी आरबीसी नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82 आपकी स्क्रीन पर, component of blood responsible for producing antibodies, वो कौन सा कंपोनेंट है ब्लड में जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है? तो आप बताएंगे सर जी that is lymphocyte, ये लिम्फोसाइट है जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है, ये लिम्फोसाइट है जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, antibodies is the right answer. Gautam Yashpal ji, Shubham ji अच्छा चल रहे हैं। The plasma content that forms the fibrous skeleton of clot, इसमें से कौन है जो फाइब्रस स्केलेटन बनाता है क्लॉट में? जो एक क्लॉट में फाइब्रस स्केलेटन बनाता है वो कौन है? उसका नाम है फाइब्रिनोजन, ये क्लॉट बनाता है। The plasma content, plasma का कंटेंट है, कौन कौन है? प्लाज्मा का कंटेंट है जो बनाता है। प्लेटलेट्स नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि प्लेटलेट्स जो है ये प्लाज्मा का कंटेंट नहीं है, इसलिए नहीं होगा। यही दिमाग लगाना था। फाइब्रिनोजन इसका सही आंसर होगा। इसका आंसर धोखे से डी नहीं करना है, इसका आंसर प्लेटलेट्स तो थक्का बनाता है लेकिन प्लेटलेट्स प्लाज्मा नहीं है, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Fibrinogen is the right answer. Ji next question 84, ultrafiltration takes place. Ultrafiltration कहां होता है? अल्ट्राफिल्ट्रेशन, ये स्ट्रक्चर जानते हैं आप लोग, this is called Bowman capsule. और ये स्ट्रक्चर जानते हैं तो आप बताएंगे यस सर ये स्ट्रक्चर जानते हैं, this is afferent arterioles. और ये जो अफरेंट आर्टेरियोल्स होता है यहां पर बॉमन कैप्सूल में क्या बनाता है? कैपिलरीज बनाता है, इसे बोलते हैं ग्लोमेरुलस। तो फिल्ट्रेशन कहां होता है? फिल्ट्रेशन केवल और केवल ग्लोमेरुलस में होता है। फिल्ट्रेशन कहां होता है? ग्लोमेरुलस में होता है जी। फिल्ट्रेशन कहां होता है? फिल्ट्रेशन जो होता है वो ग्लोमेरुलस में होता है। उम्मीद करते हैं कि आपने ग्लोमेरुलस बोमन कैप्सूल समझ लिया। The synthesis of urea in liver takes place by, synthesis of urea, जो लीवर में यूरिया की सिंथेसिस होती है वो किसके द्वारा होती है? बच्चा बच्चा जानता है, वो होती है ऑर्निथिन साइकिल के द्वारा या यूरिया साइकिल के द्वारा या हैंसलेट क्रेब के साइकिल के द्वारा।
Ornithine cycle is the right answer. Next question, reabsorption of water in distal convoluted tubule is controlled by, कह रहे हैं कि reabsorption of water, distal water, distal of water, reabsorption of water in distal convoluted tubule मतलब डीसीटी, डीसीटी में रीएब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर को कौन कंट्रोल करता है? आप बताएँगे एडीएच हार्मोन कंट्रोल करता है, उसे बोलते हैं वेसोप्रेसिन। उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं वेसोप्रेसिन। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का क्लियर होगा। Volume of urine is regulated by, urine के वॉल्यूम को रेगुलेट कौन करता है, कौन है? तो आप बताएँगे एल्डोस्टेरोन है और जो है एडीएच हार्मोन है जो यूरिन के वॉल्यूम को रोकता है। यूरिन के वॉल्यूम को रोकने वाला हार्मोन कौन है? तो आप बताएँगे एडीएच है और एल्डोस्टेरोन है जो यूरिन के, यूरिन के वॉल्यूम को रोकता है। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का क्लियर होगा कि volume of urine is regulated by. Uresis का मतलब होता है कि जो है increase in volume, urine volume. Diuresis का मतलब क्या होता है? Decrease in urine volume. आपसे पूछा है डाईयूरेसिस, क्या पूछा है? डाईयूरेसिस किसके कारण होता है? डाईयूरेसिस मतलब यूरेसिस का मतलब होता है डाईयूरेसिस प्रॉब्लम हो गई मतलब इंक्रीज इन यूरिन वॉल्यूम, और यूरे, यूरेसिस की प्रॉब्लम हो गई तो डिक्रीज इन यूरिन वॉल्यूम। तो आपसे पूछा है डाईयूरेसिस, डाईयूरेसिस में क्या होता है जी, बताने की कोशिश करिएगा। Diuresis, decrease in urine volume, decrease in urine volume, decrease in urine volume, सभी का आंसर आ रहा है decrease in urine volume, diuresis. Anti diuretic hormone समझिएगा पहले, एडीएच, एडीएच क्या होता है? Anti diuretic, anti diuretic hormone, ये एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन होता है, डाईयूरेटिक हार्मोन, ये एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन होता है। मतलब ये क्या करता है? ये यूरिन के फॉर्मेशन को क्या करता है? ये यूरिन के फॉर्मेशन को बढ़ा देता है या कम कर देता है। डाईयूरेसिस मतलब होता है increase in very, increase in urine volume, इससे इंक्रीज होती है वेरी यूरिन की वॉल्यूम। एडीएच हार्मोन क्या करता है? एडीएच हार्मोन इंक्रीज कर देता है यूरिन के वॉल्यूम को। एंटी डायूरेटिक होता है मतलब ये डिक्रीज कर देता है। और डायूरेटिक का मतलब क्या होता है? ये रीअब्जॉर्प्शन बढ़ा देता है, जैसे वॉल्यूम डिक्रीज कर जाता है। लेकिन डायूरेटिक का मतलब क्या होता है? डायूरेटिक का मतलब होता है A, increase in urine volume, B नहीं, A is the right answer, इसका ए राइट आंसर होगा।
क्यों? क्योंकि जो आपका एडीएच होता है, समझिएगा, जो आपका एडीएच होता है ये एंटी डायूरेटिक होता है। ये जो इंक्रीज यूरिन वॉल्यूम है ये क्या करता है, इस इंक्रीज यूरिन वॉल्यूम को क्या करता है, कम कर देता है, रीअब्जॉर्प्शन करता है ना। तो diuresis is the characteristics of. जी उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। 88, 88 का ए, इंक्रीज इन यूरिन वॉल्यूम। जी जी एक बार आप लोग भी जो है थोड़ा सा देख लीजिएगा, वैसे मुझे यही लग रहा है कि इसका सही आंसर ए ही है। जी डायूरेसिस, डायूरेसिस मतलब इंक्रीज करना, और एंटी डायूरेसिस क्या करता है, उसको कम कर देता है। Reabsorption of useful substance back into the blood from the glomerular filtrate in the nephron occurs. तो आप बताएँगे ये रीअब्जॉर्प्शन जब पूछे तो PCT is the right answer. Reabsorption of useful substance back into the blood from glomerular filtrate is PCT. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा पीसीटी। सुनील गुप्ता जी, जी सर ए ही होगा। हाँ हाँ ओके, ए ही होगा, I know. Clear? उम्मीद करते हैं इसका सही आंसर हो जाएगा A is the right answer. Which of the following forms a muscle? इसमें से कौन है जो मसल्स में पाया जाता है? Which of the following forms a muscle, जो मसल बनाता है, मसल कौन बनाता है? मायोफाइब्रिल। मायोफाइब्रिल जो है ये मसल बनाता है। ये 20 क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं कि 20 में से ज्यादातर लोग 19 आ गए, लेकिन कुछ लोग ग्रेट लोग थे जो 20 बाई 20 चल रहे हैं। कुछ लोग ग्रेट हैं जो 20 बाई 20 चल रहे हैं, लेकिन ज्यादातर लोग 19 आ गए। जी ज्यादातर लोग कहां आ गए? 19। इसका सही आंसर हो जाएगा जी 20 बाई 20 कुछ लोग होंगे, और ज्यादातर लोगों से उम्मीद है कि 19 आ गए होंगे। और कुछ लोग अपने धोखे से कहां आ गए? 18 पर आ गए। तो धोखे से जो लोग 18 पर आए हैं उनको भगवान सद्बुद्धि दे और थोड़ा सा अच्छा रहे। मतलब एक एक क्वेश्चन आपके लिए फाइटेबल होंगे। कभी-कभी होता है क्वालिफाई करना है, लेकिन आपको अभी क्वालिफाई नहीं करना है, अब आपको अपनी रैंक बनानी है। The functional unit of contractile system in a striated muscles.
जी, the functional unit of contractile system in striated muscles, muscles का फंक्शनल यूनिट क्या होता है? तो बच्चा बच्चा जानता है सर जी, इसकी फंक्शनल यूनिट होती है सार्कोमियर। क्या होती है? सार्कोमियर इसकी फंक्शनल यूनिट होती है। इसकी फंक्शनल यूनिट क्या होती है? इसकी फंक्शनल यूनिट होती है सार्कोमियर। क्या होती है? सार्कोमियर। एक क्वेश्चन जो पूछने वाले थे वो क्वेश्चन आपसे पूछ लें जी, जो क्वेश्चन पूछने वाले थे उस क्वेश्चन को पूछ लें। Which one, which one of the following for, which of the following, which of the following, which of the following, which of the following not digested, which of the following not digested, only absorption takes place, only absorption takes place, only absorption takes place, केवल एब्जॉर्प्शन होता है। ऑप्शन ए में है प्रोटीन, ऑप्शन बी में है कार्बोहाइड्रेट, ऑप्शन सी में है फैट। बताने की कोशिश करिएगा कौन सा हो सकता है। Which of the following not digested, only absorption takes place, केवल एब्जॉर्प्शन होता है। जी आप लोग मानेंगे नहीं, जवाब तो देंगे ना। डी ऑप्शन नहीं देखेंगे, हद हो गई है। डी ऑप्शन भी देख लीजिए, वाटर, मिनरल्स एंड विटामिन्स, बताइएगा। मतलब डी ऑप्शन को इनकी जरूरत नहीं पड़ी, इन लोगों को डी ऑप्शन की भी जरूरत नहीं पड़ी। कितने जबरदस्त इनकी प्रिपरेशन है भाई, इनको डी ऑप्शन की भी जरूरत नहीं पड़ी। इन सभी लोगों ने उड़ा दिया फैट। सुधर जाइए, फैट का डाइजेशन नहीं होता क्या? किसने कहा भाई फैट का डाइजेशन नहीं होता क्या? ये बड़ा बड़ा फैट है, ये ब्रेकडाउन होता है, छोटे छोटे फैट में आ जाता है, छोटे छोटे फैट में आ जाता है। ये बड़ा फैट है, ब्रेकडाउन होता है, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में बन जाता है। किसमें? छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स बन जाते हैं, इसके छोटे मॉलिक्यूल्स बन जाते हैं। This is called emulsification. इसे क्या कहते हैं? इसे इमल्सिफिकेशन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? इसे इमल्सिफिकेशन कहते हैं। ये छोटे छोटे पार्टों में क्या होता है? टूट जाता है, इसे इमल्सिफिकेशन कहते हैं। आप लोग कैसे भूल सकते हैं? इसे क्या कहते हैं? इसे इमल्सिफिकेशन कहते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से यहां तक की बातें क्लियर हैं कि इसे क्या कहते हैं, इसे इमल्सिफिकेशन कहते हैं। और हम बहुत अच्छे से जानते हैं, जब इसको आकर के, जब इसको आकर के बाइल सॉल्ट कवर कर लेता है, जिसे सोडियम ग्लाइकोलेट कहते हैं। जब आकर के इसको कवर कर लेता है तो इसे हम लोग माइसिली बोलते हैं। This is called micelle. इसे क्या बोलते हैं? इसे माइसिली बोलते हैं। याद होगा, इसे माइसिली बोलते हैं। अब इस माइसिली पर एंजाइम फंक्शन करता है जिसका नाम है लाइपेस, और ये लाइपेस क्या करता है? ये लाइपेस इसको ब्रेक डाउन करता है। क्या करता है? ब्रेक डाउन करता है, और ब्रेक डाउन करके फैटी एसिड बनाता है और ग्लिसरॉल बनाता है। तो ये जो माइसिली होता है ये क्या होता है? ये मॉलिक्यूल्स को चारों तरफ से कौन घेर लेता है? Bile salts. इसको चारों तरफ से कौन घेर लेता है? इसको चारों तरफ से बाइल सॉल्ट्स घेर लेते हैं। जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यह बात याद होगी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी। वाटर का डाइजेशन नहीं होता, केवल और केवल एब्जॉर्प्शन होता है। मिनरल्स का डाइजेशन नहीं होता, केवल और केवल एब्जॉर्प्शन होता है। विटामिन्स का डाइजेशन नहीं होता, केवल और केवल एब्जॉर्प्शन होता है। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि किसका डाइजेशन नहीं होता, केवल और केवल एब्जॉर्प्शन होता है, तो आप सभी बड़े बूढ़ों का आंसर आना चाहिए वाटर का, मिनरल का और विटामिन्स का। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 92, contractile protein in the muscles is. Muscles में कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कौन सी होती हैं? मसल्स में कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कौन सी होती हैं? और मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी लोगों का आंसर आएगा कि कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कौन सी होती हैं। कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन होती हैं एक्टिन मायोसिन, ये होती हैं, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन सभी होती हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा डी। आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा डी। इसका एक्टिन मायोसिन के साथ साथ ये सभी होंगी और सभी का आंसर हो जाएगा डी। उम्मीद करते हैं 92 का सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा D. Next question, question number 93 आपकी स्क्रीन पर। Myofibrils of muscles consist of. Muscles की जो मायोफाइब्रिल होती हैं वो किससे मिलकर बनी होती हैं? तो इसका बच्चा बच्चा जानता है कि मायोफाइब्रिल्स जो होते हैं वो एक्टिन और मायोसिन से मिलकर बने होते हैं। मायोफाइब्रिल्स किसके बने होते हैं? तो आप लोग बताएंगे मायोफाइब्रिल्स जो होते हैं वो एक्टिन और मायोसिन से बने होते हैं। Substance that accumulate in a fatigue muscles are, वो कौन सा सब्सटेंस है जो थकी हुई मांसपेशियों में जमा होता है? जब हम थोड़ा सा पैदल चल लेते हैं, ज्यादा दूर तक दौड़ लेते हैं, तो हमारे पैर दर्द करते हैं। दर्द करने की वजह क्या है? ये है लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है तो घबराना नहीं चाहिए, दो दिन बाद अपने आप दर्द हो जाएगा, लैक्टिक एसिड फिर से कन्वर्ट हो जाएगा और चेंज हो जाएगा। Which of the following yields ATP required for muscle contraction? ATP कह रहे हैं कि which of the following yields ATP, किसको एटीपी की आवश्यकता होती है?
For muscles contraction, muscles contraction के लिए मायोसिन को नहीं, मायोग्लोबिन को नहीं, क्रिएटिन फास्फेट को एटीपी चाहिए होता है। क्रिएटिन फास्फेट एक इकलौता है जिसको एटीपी चाहिए होता है मसल्स कॉन्ट्रैक्शन कराने के लिए। इसको मसल्स कॉन्ट्रैक्शन कराने के लिए क्या चाहिए? एटीपी चाहिए। और जब इसको एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है तभी ये मसल्स कॉन्ट्रैक्शन कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96 आपकी स्क्रीन पर। उम्मीद करते हैं अच्छा आंसर होगा। Which of the following is released at the synaptic junction during neural transmission? Neural transmission के समय साइनेप्टिक जंक्शन पर कौन रिलीज होता है? सारी दुनिया में फेमस है ये, एसिटल कोलिन। एसिटल कोलिन रिलीज होता है। साइनेप्टल जी, साइनेप्टिक कॉम्प्लेक्स पर कौन रिलीज होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं एसिटल कोलिन रिलीज होता है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Acetylcholine is the right answer. Jumping moment of nerve conduction is, jumping moment of nerve conduction is, nerve conduction jumping moment किसका होता है? सॉल्टेटरी कंडक्शन का होता है, याद रखिएगा। ये कई बार मिसलेनियस क्वेश्चन में कई बार आया है। सॉल्टेटरी, सॉल्टेटरी कंडक्शन के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 98 आपकी स्क्रीन पर, बाय केमिकल नेचर हार्मोन्स में भी, अगर कहा जाए कि हार्मोन्स का केमिकल नेचर क्या होता है तो आप बताएँगे इनका केमिकल नेचर होता है, कुछ इसमें स्टेरॉयड भी होते हैं, कुछ इसमें पेप्टाइड या प्रोटीन्स भी होते हैं, कुछ इसमें अमीनो एसिड वाले भी होते हैं। So we can say D is the right answer. इसलिए हम सभी लोग कह सकते हैं कि इसका राइट आंसर डी होगा। क्या होगा? डी इसका राइट आंसर होगा। और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, D is the right answer. आपको लग रहा होगा काश हम भी एग्जाम में बैठे होते तो आज फिर क्लास में ना होते। Which type of cell in the islet of Langerhans secrete glucagon? इसमें से किस प्रकार की सेल हैं जो ग्लूकागॉन को सिक्रीट करती हैं? तो आप बताएँगे अल्फा सेल जो है ये ग्लूकागॉन को सिक्रीट करती है, बीटा सेल जो है ये इंसुलिन को सिक्रीट करती है। सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा ए सेल। 100 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, oestrogen is produced by, oestrogen produced होता है, इसमें से कौन है जो ओस्ट्रोजन प्रोड्यूस करता है? मतलब एस्ट्रोजन हार्मोन को कौन प्रोड्यूस करता है? एनसीईआरटी वाली स्पेलिंग है, संभालिएगा। एस्ट्रोजन is produced by, कौन प्रोड्यूस करता है? तो आपके आयोग ने कहा है ओवरीज प्रोड्यूस करती है। जी, कौन प्रोड्यूस करता है? ओवरीज प्रोड्यूस करती है। तो याद रखिएगा ओवरीज प्रोड्यूस करती हैं और करेक्ट आंसर है ओवरीज। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का क्लियर।
जी शिव कुमार मौर्य जी, हम अच्छे हैं, आप बताइए कैसे हैं? इतना लेट कैसे? हम सभी लोग पेपर देख रहे हैं बिहार का, और जो है आने वाले 24 अगस्त को हम लोगों को एक चैलेंजिंग गेम मिल गया है कि आने वाले 24 अगस्त में हम जूलॉजी से एग्जाम देने जाएँगे तो भी, बॉटनी से एग्जाम देने जाएँगे तो भी, हमें कुछ भी हो जाए हमें 108 क्वेश्चन सही करना है। कितने में? 120 में। जी, the gland which is both exocrine and endocrine. आप क्या सोच रहे होंगे सर जी इस एग्जाम में हम होते तो काफी अच्छा होता। Pancreas is the right answer. लगभग सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, pancreas is the right answer. The gland responsible for calcium metabolism is, कौन सी ग्लैंड है जो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म के लिए रिक्वायर्ड है, कौन सी इंपॉर्टेंट है कैल्शियम मेटाबॉलिज्म के लिए? तो सभी का आंसर आ रहा है parathyroid is the right answer. <clears throat> सभी का आंसर आ रहा है parathyroid is the right answer. उम्मीद करते हैं सभी लोगों का बेहतरीन आंसर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 आपकी स्क्रीन पर। The gonadotropic hormone is secreted by, gonadotropic hormone बोले तो G N P, G N H. Gonadotropic hormone is secreted by, oh my god, gonadotropic hormone is secreted by anterior pituitary. क्या आंसर हो जाएगा? Anterior pituitary is the right answer. Ji, anterior pituitary is the right answer. Next question 104, secondary sexual character in male developed under the influence of. Male में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर किसके प्रभाव से डेवलप होता है? हर कोई जानता है testosterone is the right answer. ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है जो मेल में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 105, colour differentiation is done by. Colour differentiation होता है, colour differentiation is done by rods के द्वारा, कोन्स के द्वारा। तो आप बताएँगे सर जी ये होता है कोन्स के द्वारा। किसके द्वारा डिफरेंशिएटेड होता है? कोन्स के द्वारा। कल के शेड्यूल में 6 बजे जो है बैच में क्लास है, 6 बजे शाम को बैच में क्लास है, मॉर्निंग में 10 बजे दस बज के पांच मिनट पर बैच में क्लास है, ग्यारह बज के बीस मिनट पर एनसीईआरटी बैच में क्लास है, और उसके बाद 6 बजे फिर बैच में क्लास है, फिर 7 बजे मतलब 7:15 पर रिवीजन बैच में क्लास है। आप सभी लोग तैयार रहिएगा, रिवीजन बैच में क्लास है। फिर उसके बाद 8:15 पर कल हम लोग एस्टेट एस्टेट के बारे में बात करने वाले हैं, तैयार रहिएगा। एस्टेट, एस्टेट पीजीटी के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम बात करने वाले हैं आपसे 150 प्रश्नों की। 150 प्रश्न में मतलब 50 प्रश्न जो आपके जीएस के आते हैं, रीजनिंग के आते हैं, मैथ्स के आते हैं, साथ में 100 क्वेश्चन जो आपके सब्जेक्ट के आते हैं उनसे बात करने वाले हैं। और यहाँ पर जो सीटेट वाली कंडीशन होती है, पीडोगॉगी पूछी जाती है, उस पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो कल आठ बज के पंद्रह मिनट पर हम सभी लोग लाइव मिलेंगे यूट्यूब पर, और इस यूट्यूब की क्लास में 150 प्रश्न जो होते हैं उनके बारे में सारा आइडिया डेवलप करेंगे। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग आठ बज के पंद्रह मिनट पर इस क्लास में जरूर प्रेजेंट रहेंगे। मेरा पूरा प्लान हो गया है जी, मेरा पूरा प्लान हो गया है कि अब आपको सारे एग्जाम की सारी चीजों से, जी विनय मैनी जी आपकी क्लास हट गई है, आप 8756 नंबर पर फिर से व्हाट्सएप करें और व्हाट्सएप करके उसमें कहें कि मुझे रिवीजन बैच से जोड़ दिया जाए जी, तो आप फिर से रिवीजन बैच से जुड़ जाएँगे। जितने लोग क्लास में रिवीजन बैच से नहीं जुड़े हैं, कल की क्लास रिवीजन बैच में 7:15 पर है, याद रखिएगा। 8:15 पर एस्टेट के बारे में डिटेल में चर्चा होगी जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन 106 आपकी स्क्रीन पर। Menstrual cycle is controlled by, menstrual cycle को कंट्रोल कौन करता है? अगर आपसे पूछा जाए मेंस्ट्रुअल साइकिल को कंट्रोल कौन करता है, तो एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो होते हैं ओवरी में, इनका जो लेवल होता है वो कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करता है? उसको कंट्रोल करने वाला एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन होता है। 107 नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। Fertilization of human occurs in, human में फर्टिलाइजेशन कहां होता है? बच्चा बच्चा जानता है, फैलोपियन ट्यूब में होता है। कहां होता है? फैलोपियन ट्यूब में होता है। Fertilization of human occurs in, human में फर्टिलाइजेशन कहां होता है? फैलोपियन ट्यूब में होता है, याद रखिएगा। अच्छा सा क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। Cessation of menstrual cycle is called, menstrual cycle का रुकना, मेंस्ट्रुअल साइकिल का बंद होना, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है मीनोपाज। और जब फीमेल में मीनोपाज हो जाता है तो उसके बाद हार्ट अटैक की संभावना बढ़ जाती है। जब तक कंडीशन मेंस्ट्रुअल साइकिल की होती है उसमें हार्ट अटैक की प्रॉब्लम कम होती है, उस दिन आपको हम बता रहे थे। Spermatogenesis and sperm differentiation occurs under the control of, spermatogenesis के लिए कौन सा हार्मोन जाना जाता है? आप बताएँगे स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए और ऊजेनेसिस के लिए, दोनों के लिए जाना जाता है कौन? Follicular stimulating hormone. Ovulation के लिए जाना जाता है एलएच।
जी, ओवुलेशन के लिए जाना जाता है एलएच, और अगर आपसे पूछा जाए स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए और ऊजेनेसिस के लिए कौन जाना जाता है, FSH is the right answer. Next question, ovulation वो भी पूछ गया है। पता है रिवीजन बैच की जो क्लास केवल करके गया होगा, जैसे नए बच्चे जो लोग बिहार का एग्जाम देते हैं, वो लोग मतलब बिहार के एग्जाम को हल्के में ना लें कि हम दो महीने की तैयारी में अच्छा कर लेंगे। पेपर तो आसान आपको तब लगता है जब आपके पास डेप्थ में नॉलेज होती है, और जिनके पास डेप्थ में नॉलेज नहीं होती है पॉइंट पॉइंट पढ़कर जाते हैं, मतलब पॉइंट एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो पॉइंट पॉइंट बना रहे हैं। अरे ये पॉइंट न जाने कहां ब्लाइंड हो जाता है। जब आप कॉन्सेप्ट रखते हैं तब आपको पेपर आसान लगना होता है। हमने एनसीईआरटी की क्लास ली है, आप एनसीईआरटी की क्लास मेरी यूट्यूब पर देख लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि ये आमिर सर की एनसीईआरटी डिट्टो लाइन है। क्या है? डिट्टो लाइन है। हमने आपको डिट्टो लाइन समझाने की कोशिश की है, डिट्टो लाइन समझाने की कोशिश की है एनसीईआरटी बैच में। उसको हमने, जो हमारे पेड बैच के बच्चे हैं, जो एनसीईआरटी के बच्चे हैं, वो कभी तुलना ही नहीं कर सकते कि आमिर सर जो बैच में पढ़ाते हैं वही एनसीईआरटी में पढ़ाते हैं। नहीं, टोटली डिफरेंट होता है। जो एनसीईआरटी में है वो एनसीईआरटी बैच में पढ़ाया जाता है, और जो हमारे सिलेबस में है वो हमारे सिलेबस में पढ़ाया जाता है। अगर मैंने डाइजेशन पढ़ाया है तो एनसीईआरटी के बैच का नोट्स, एनसीईआरटी के बैच की क्लास और बैच के बैच की क्लास में अगर आप तुलना करेंगे तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। बैच में काफी डिटेल में होता है, एनसीईआरटी में सिर्फ उतना ही होता है जितना एनसीईआरटी में लिखा है, और दोनों को पढ़ाने की स्ट्रेटजी अलग है। ये नहीं कि हम जो है बैच में जो पढ़ा रहे हैं एनसीईआरटी बैच में पहुंचे उसमें भी वही पढ़ा दिए, नहीं, ऐसा नहीं, टोटली डिफरेंट। जी उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें सभी लोगों को समझ में आया। सब कुछ न्यू पॉइंट्स मिल जाते हैं लिखते लिखते, बिल्कुल मिलेंगे, नो डाउट। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की। आइए चलते हैं, ओवुलेशन अकर्स, ओवुलेशन के बारे में क्या आप बताते हैं? एलएच। आप बताइएगा आपके इस 20 में कितने सही हुए? इस 20 में तो आपने 20 मारे होंगे या धोखे से 19 हो गए, बताइएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का correct correct explanation, tell me जी, बताने की कोशिश करिएगा।
मैसेज देख करके लगे कि इस एक बार भी रॉन्ग नहीं हुए, मतलब हम लोग कहां पहुंच गए, 39/40। बहुत अच्छे। कुछ लोग हैं जो 40 बाई 40, 39/40 किया जा सकता है जी, किया जा सकता है, नो डाउट। दोस्तों जिन लोगों ने आज एडमिशन की प्रक्रिया पूरी की है वो सभी लोग सुबह दस बज के पांच मिनट पर क्लास में मिलेंगे, और जो लोग अभी तक एडमिशन नहीं ले पाए हैं, हाँ एडमिशन की प्रक्रिया रात के 12 बजे तक चलती है। आप में से अगर कोई 12 बजे पेमेंट करता है तो 5 मिनट के अंदर उसको बैच से जोड़ दिया जाता है। Prostate gland produces secretion for, prostate gland आपको पता है प्रोस्टेट ग्लैंड से एक सिक्रीशन होता है जो स्पर्म को क्या रखता है, पता है? जिस दिन बिहार का एग्जाम था उसके एक दिन पहले ये क्वेश्चन करवा रहा था। Prostate gland produces secretion for, ये क्या करता है, स्पर्म की मोटिलिटी को बढ़ाता है, स्टिमुलेटिंग स्पर्म एक्टिविटी, ये स्पर्म की एक्टिविटी को बढ़ाता है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, ये स्पर्म की एक्टिविटी को बढ़ाता है जी। Next question, question number 112, emergency contraceptives are effective if used within. कह रहे हैं कि जो इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं वो अगर यूज किए जाते हैं, इफेक्टिव if used within कितने समय में, तो आप बताएंगे 74 आवर्स ऑफ क्वाइटस। ये आप बताएंगे 74 आवर्स ऑफ क्वाइटस। ये जो कंट्रासेप्टिव्स होते हैं ये 72 घंटे के भीतर यूज किए जाते हैं तो ये काम के होते हैं, अदरवाइज ये नुकसानदेह होते हैं। From the sexually transmitted disease mentioned below, identify the one which does not specifically affect the sex organ. इसमें से कौन सी बीमारी है जिसमें सेक्स ऑर्गन अफेक्ट नहीं होता? तो आप बताएंगे सर एड्स में सेक्स ऑर्गन अफेक्ट नहीं होता, गोनोरिया में सेक्स ऑर्गन अफेक्ट नहीं होता, इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा more than above. More than above, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है मोर देन एबव जी, मोर देन एबव। एड्स में ऐसा नहीं होता है और जो है मोर देन एबव इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा more than above. Condoms are one of the most popular contraceptive because of which the following reason. These are effective barriers for insemination, सही है। They do not interfere with coital act, बिल्कुल सही है। These help in reducing the risk of STD, बिल्कुल सही है। इसका सही आंसर हो जाएगा more than one of the above, more than one of the above.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 115, oral contraceptive prevent pregnancy by. ये भी एक दिन पहले ही क्वेश्चन करवाया था जो एग्जाम में आपको देखने को मिला था। Oral contraceptives prevents pregnancy by blocking the fertilization. ये फर्टिलाइजेशन नहीं होने देता। ये क्या नहीं होने देता? ये फर्टिलाइजेशन नहीं होने देता। ये फर्टिलाइजेशन नहीं होने देता, ये ब्लॉक करता है फर्टिलाइजेशन को। जी, ब्लॉकिंग द फर्टिलाइजेशन, इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लॉकिंग द फर्टिलाइजेशन। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। The term vaccine was introduced by, जैसे आपने ये नाम सुना आपने एडवर्ड जेनर को याद कर लिया कि एडवर्ड जेनर साहब ने टर्म वैक्सीन को इंट्रोड्यूस किया था। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा एडवर्ड जेनर। हशीश, गांजा, चरस आर ऑब्टेन्ड फ्रॉम, हशीश, गांजा और चरस प्राप्त होता है, किससे प्राप्त होता है? हर कोई जानता है कैनाबिस सेटाइवा। ये किससे प्राप्त होता है? Cannabis sativa is the right answer. Hashish, गांजा और चरस ये किससे प्राप्त होता है? Cannabis sativa is the right answer. Cancer is caused by, cancer होता है, cancer is caused by rupturing of cell, uncontrolled meiosis, uncontrolled mitosis. तो आप बताएंगे सर इसका सही आंसर है अनकंट्रोल्ड माइटोसिस। इसका सही आंसर है अनकंट्रोल्ड माइटोसिस और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। एड्स इज ट्रांसमिटेड बाय, एड्स का ट्रांसमिशन होता है सेक्सुअल इंटरकोर्स से, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से, प्लासेंटल ट्रांसफ्यूजन से। आप बताएंगे more than one of the above. ऐसे क्वेश्चन आते जाते और ऐसे क्वेश्चन पर आप आंसर लगाते जाते, क्वेश्चन आते जाते और आप क्वेश्चन पर आंसर लगाते जाते। वो 24 अगस्त का दिन, 24 में, 24 अगस्त 2024, 24 अगस्त 2024, ध्यान रहे 24 अगस्त 2024 आपका टारगेट याद रहे। Which immunoglobulin can cross the placenta and can provide passive immunity? Placenta को कौन क्रॉस कर सकता है? तो आप बताएंगे प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकता है मॉम जी। प्लेसेंटा कहां होता है? मॉम के पास। और मॉम जी याद रखिएगा, मॉम जी केवल हैं जो प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकते हैं। तो आज से प्लेसेंटा की बात आएगी तो मॉम जी को याद करेंगे, मॉम जी हैं जो प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकते हैं।
Typhoid fever is caused by, आप सभी का जी बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। Typhoid fever is caused by, आप बताएँगे साल्मोनेला टाइफी। इसका मतलब ये नहीं कि इस पेपर को देख करके आराम से आज पनीर, पूड़ी, पुलाव, सलाद सब खा करके जम के सोइए कि पेपर तो बहुत आसान आने लगा है। नहीं, ये नहीं करना है। ये आपके लिए एक आप कह सकते हैं मौका है कि इस मौके में अपनी पढ़ाई की ताकत लगा करके मौके पर चौका लगाएँ। ये बिहार का एग्जाम है, ये आपका टारगेट नहीं है। ये बीच में कहते नहीं कि कभी-कभी क्या होता है कि जिसको नौकरी की जल्दी जरूरत होती है उसके लिए एक मौका है कि 2024 में जिसको जिसको नौकरी करना है वो इसको अचीव कर सकता है। और जिसको जीआईसी में जाना है, जिसको ईएमआरएस क्रैक करना है, जिसको डीएसएसबी केवीएस क्रैक करना है, उसकी पढ़ाई जैसे चल रही है वो चलाता रहे। पेपर देख करके पनीर पूड़ी का स्वागत करके सोना नहीं है, रिवीजन करते रहिए। तीन टॉपिक बॉटनी का मिस नहीं होना चाहिए। अगर आपने मिस किया तो समझ जाइएगा बंडल ऑफ हिज आपसे नाराज हो जाएँगे। और जब बंडल ऑफ हिज आपसे नाराज हो जाएँगे तो क्या होगा, आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा। क्या होगा, आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा। जब आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा तो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप नहीं होगा। जब आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही पंप नहीं होगा तो आपका, आपकी सेल्स टिश्यू ऑक्सीजन नहीं पाएँगे। जब आपकी सेल्स टिश्यू ऑक्सीजन नहीं पाएँगी, it create a problem. Typhoid fever हो गया, नहीं तो आज का क्वेश्चन पेपर देख करके आराम से जो है कल उठ रहे हैं 11 बजे। Malaria is transmitted by, malaria को ट्रांसमिट कौन करता है? मलेरिया को ट्रांसमिट करता है आपका फीमेल एनाफिलीज। कौन करता है? फीमेल एनाफिलीज ट्रांसमिट करता है। मलेरिया को ट्रांसमिट कौन करता है? आप सभी का आंसर आएगा मलेरिया को ट्रांसमिट करता है फीमेल एनाफिलीज। आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 123, डिफॉरेस्टेशन कॉजेस। अगर डिफॉरेस्टेशन हो जाए, अगर पेड़ को काटा जाए तो क्या होगा? पेड़ को काटा जाए तो नॉइस पॉल्यूशन होगा? नहीं सर। थर्मल पॉल्यूशन होगा? नहीं सर। केवल एक काम होगा, सॉइल इरोजन। क्या होगा? Soil erosion. अगर पेड़ कटेंगे तो सॉइल इरोजन होगा। क्या होगा? सॉइल इरोजन होगा। उम्मीद करते हैं यहाँ तक की बातें आप सभी की clear. Which of the following is an in situ method of conservation? In situ, ex situ बहुत अच्छे से आपको पिन पॉइंट में क्लियर किया है। इसका आंसर है नेशनल पार्क। इन सीटू कौन है? इन सीटू आपका नेशनल पार्क है और उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को याद रहेगा। The number of wild life is continuously decreasing. करें कि वाइल्ड लाइफ जो है वो लगातार कम हो रही है।
The number of wild life is continuously decreasing, ये कंटिन्यूअसली डिक्रीज कर रही है। What is the main reason? Main reason क्या है? Destruction of habitat. इसका मेन रीजन है कि डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट हो रहा है। इसका मेन रीजन है कि डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट हो रहा है। जो वाइल्ड लाइफ गायब हो रही हैं उसका मेन रीजन है डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट। जंगल मेन वजह नहीं है, इसका हैबिटेट खत्म हो रहा है, ये मेन वजह है। Which of the following is major ecological hotspot? पहले उसी दिन इसको भी कराया था, इसमें कौन से मेजर इकोलॉजिकल हॉट स्पॉट है इंडिया में जो पाए जाते हैं? आप बताएँगे इंडिया में पाए जाने वाले हैं वेस्टर्न घाट है और ईस्टर्न हिमालयाज। वेस्टर्न घाट और eastern Himalayas is the right answer. और उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, B is the right answer. Ozone depletion is caused by due to increase in the level of, किसके लेवल में इंक्रीज होता है तो ओजोन डिप्लीशन देखने को मिलता है। ओजोन डिप्लीशन के लिए कौन जाना जाता है? आपका आंसर आएगा सर ये जाना जाता है CFC, chlorofluorocarbon. C is the right answer. Next question 128, what type of chemical weathering is enhanced by acid rain? Acid rain के द्वारा जी, what type of chemical weathering is enhanced by acid rain? Acid rain के द्वारा कौन सी केमिकल वेदरिंग इनहांस्ड होती है? तो सो, दोस्तों इसके लिए आंसर तो होना चाहिए था carbonation and sulphonation. Carbonation and sulphonation होता तो आंसर ये सही होता, क्योंकि ये आंसर इसके लिए फिट है, लेकिन इसमें नहीं दिया है, नहीं दिया है और आयोग ने, बिहार आयोग ने इसका आंसर ए माना है। तो कभी आपसे अगर धोखे से ये क्वेश्चन पूछा जाए और उसमें आपको, आपके सामने भी ऑप्शन यही रहे और आपके सामने ऑप्शन में ये ना आए, तो छोड़ने से अच्छा है कि हाइड्रोलाइसिस मार दिया जाए। छोड़ने से अच्छा है कि हाइड्रोलाइसिस मार दिया जाए, लेकिन यह ध्यान रखा जाए कि अगर ऑप्शन में कार्बोनेशन दिया है, सल्फोनेशन दिया है, तो आप इसको आंसर मानेंगे, तब आप हाइड्रोलाइसिस नहीं मारेंगे। ध्यान रहे, बात को समझ रहे हैं ना? कार्बोनेशन और सल्फोनेशन दिया रहेगा तो आप इसे मारेंगे, लेकिन अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो आप क्वेश्चन को अपने मर्जी से नहीं छोड़ देंगे, हाइड्रोलाइसिस मारेंगे और ये याद करेंगे कि बिहार आयोग ने इसका आंसर ये दिया था। Who is the father of ecology and environmental laws in India? इसमें से कौन है जिसे father of ecology and environmental laws in India के नाम से जाना जाता है? तो आप बताएँगे रामदेव मिश्रा। बाबा रामदेव ना बता देंगे, रामदेव मिश्रा, डॉक्टर रामदेव मिश्रा साहब को इंडियन इकोलॉजी के फादर समझा जाता है, माना जाता है। इन्हें इंडियन इकोलॉजी का फादर माना जाता है, बाबा रामदेव नहीं, रामदेव मिश्रा जी को।
स्लाइडन एंड श्वान, देखते ही आप लोग आंसर ढूँढने लगे, सेल थ्योरी कहाँ दिया है, सेल थ्योरी कहाँ दिया है, हम भी ढूँढने लगे सेल थ्योरी कहाँ दिया है, सेल थ्योरी कहाँ दिया है। अच्छी बात। 130 मतलब कह सकते हैं कि 20 क्वेश्चन और आपके सामने पहुँचे। उम्मीद करता हूँ 19 20 क्या रेशियो रहा आप लोगों का, क्या मान के चले 59, 59 अपॉन 60 या 58 अपॉन 60, क्या मान के चले 59 अपॉन 60 या जी 58 अपॉन 60, बताइएगा कहाँ पर स्कोर कर रहे हैं। 57, आप लोगों को याद होगा ना, अभिषेक गिरी जी का नाम आता था, स्कोरिंग बेस्ट हुआ करती थी, सेलेक्टेड जी 58 मान के चलें, 58 मान के चलें, एक आयोग गलत दिया तो कोई बात नहीं, डन, तो क्या हो जाएगा जी 58। नेक्स्ट पर चलते हैं 131। दोस्तों हौसले बनाए जाते हैं तभी उड़ने का मजा आता है, और पीछे पीछे चलना तो सबके लिखा ही है कि पीछे पीछे चलना है, आपको पीछे नहीं चलना है, आपको एक कदम आगे सोचना है अपनी लाइफ को। Which one of the following is constituent of cell membrane, इसमें से कौन है जो सेल मेम्ब्रेन का कॉन्स्टिट्यूएंट है? Phospholipid. Phospholipid is the constituent of cell membrane. उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का सी आंसर करेक्ट है, लगभग सभी लोगों का सी आंसर करेक्ट है। Cancer cell can easily be damaged by radiation than normal cell because they are starved on mutation, undergoing rapid division, मिल गया, अंडरगोज रैपिड डिवीजन। इसमें बहुत तेजी से डिवीजन होता है, इसलिए रेडिएशन क्या करता है, इसे आसानी से डैमेज कर देता है। इसीलिए रेडिएशन क्या करता है, इसे आसानी से डैमेज कर देता है। Crossing over occurs during, crossing over कब होती है? Crossing over occurs during, crossing over कब होती है? जब पैचिंग होती है तो क्रॉसिंग ओवर होती है। This is pachytene, इसे पैकीटीन कहते हैं, और उम्मीद करता हूँ कि ये पैकीटीन की बात आप सभी को याद रहना चाहिए। रैपिड डिवीजन, पैकीटीन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134 आपकी स्क्रीन पर। RNA lacks which nitrogen base? RNA में कौन सा नाइट्रोजन बेस नहीं होता? आरएनए में कौन सा नहीं होता? एडेनिन होता है जी, थाइमिन होता है नो, एडेनिन और यूरासिल होता है, इसमें थाइमिन एब्सेंट होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा थाइमिन के स्थान पर इसमें यूरासिल होता है, इसमें थाइमिन के स्थान पर यूरासिल होता है, और उम्मीद करता हूँ सभी लोगों का करेक्ट आंसर है uracil. The energy rich compound produce through respiration, इसमें से कौन है जो एनर्जी रिच है और रिस्पिरेशन के बाद आपको मिलता है? ग्लाइकोलाइसिस के बाद एट एटीपी, जी उम्मीद करते हैं सभी लोगों को क्लियर कि क्या मिलता है, एटीपी मिलता है। 136 यूट्राफिकेशन इन द लेक, कह रहे कि झीलों में जो यूट्राफिकेशन होता है वो किसके प्रेजेंस में होता है? आप याद रखिएगा यूट्रोफिकेशन फास्फोरस के प्रेजेंस में होता है। फास्फोरस कहां दिया है? यहां दिया है, नाइट्रोजन एंड फास्फोरस। याद रखिएगा यूट्रोफिकेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यूट्रोफिकेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, डीएनए के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लिक एसिड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, most most important. During lightning, जब लाइटनिंग होती है, the high temperature and pressure created in the air convert nitrogen into, तो जो हाई टेम्परेचर होता है और हाई प्रेशर होता है क्रिएटेड इन द एयर, जो एयर में क्रिएट करता है, नाइट्रोजन को कन्वर्ट करता है किसमें? Oxides of nitrogen. ये नाइट्रोजन को ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन में कन्वर्ट करता है। लाइटनिंग क्या करती है? लाइटनिंग जो है ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन में कन्वर्ट करती है। और सभी का करेक्ट आंसर चल रहा है। जितने लोग क्लास में प्रेजेंस हैं, अपनी उपस्थिति दर्ज नहीं कराए हैं, वो सभी लोग न्यूटन्स का थर्ड लॉ फॉलो करें, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। अगर क्लास से आपको क्वेश्चन से आपके अंदर इनहेंसमेंट एनर्जी आ रही है तो आप अपनी उपस्थिति दर्ज कराएं, उपस्थिति दर्ज करा करके आगे बढ़ें। जी उपस्थिति दर्ज कराएं, पता चले कि आप लोग प्रेजेंट हैं। और रिस्पिरेशन के बाद जिस तरह से एटीपी मिलती है वैसे एटीपी इधर भी जरूरत होती है। During regulation of gene expression, काफी आसान क्वेश्चन है। Lac operon, which one of following enzyme brings about hydrolysis of lactose to glucose and galactose? कौन सा एंजाइम है? Beta galactosidase. ये क्या करता है? लैक्टोज की हाइड्रोलाइसिस करता है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में कन्वर्ट करता है। This is beta galactosidase. ये कौन है? ये बीटा गैलेक्टोसिडेज है। अभी कौन लोग हैं जिनकी प्रेजेंस उपस्थिति नहीं दिख रही है? A codon contains how many nucleotides? एक कोडॉन में कितने न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं? कितने न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं? आप बताएंगे सर जी ये जीआईसी में भी था। हाँ भाई, अच्छा ये बॉटनी में भी था। कितने बेसेस होते हैं वो था तीन। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा three, most important. Cytoplasmic inheritance, आसान सा क्वेश्चन है। Cytoplasmic inheritance is also called maternal inheritance because cytoplasmic inheritance को मैटरनल इनहेरिटेंस के नाम से जाना जाता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि आप सभी को याद है कि जाइगोट जो बनता है उसमें ज्यादातर साइटोप्लाज्म ओवम की तरफ से आता है, इसीलिए साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस को मैटरनल इनहेरिटेंस के नाम से जाना जाता है। और उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा।
कुछ लोग जो क्लास को देख रहे होंगे, जिन लोगों ने बिहार का एग्जाम दिया था, उनके मन में एक अजीब सी कसक उठ रही होगी कि काश दो चार क्वेश्चन और हुए होते तो आज हम भी अपनी काउंसलिंग करा रहे होते और अच्छा कर रहे होते। दोस्तों, जब कभी आपका सिलेक्शन दो नंबर से, चार नंबर से, छह नंबर से ना हो ना, तो आपको हताश होने की जरूरत नहीं है। खुदा आपकी लाइफ में कुछ बेहतर अपॉर्चुनिटी लिखा होता है। अगर अगस्त के पहले जीआईसी का एग्जाम हो गया, या फिर जैसे सुनाई दे रहा है एलटी का एग्जाम हो गया, जैसे सुनाई दे रहा है TGT_PGT की डेट आ जाएगी, आपको अंदाजा भी है आने वाले दो महीने के बाद आपके साथ क्या होने वाला है? आपके साथ केवल एग्जाम एग्जाम खेला जाएगा, आपको शायद अंदाजा नहीं। जब लाइफ में बहुत अच्छा लिखा होता है ना, तो एक दरवाजा बंद होता है और लेकिन कई दरवाजे खुलते हैं लाइफ में। तो कभी निराश नहीं होना है, अपनी मेहनत पर शक नहीं करना है, अपनी मेहनत को इतना बढ़ाते जाना है, बढ़ाते जाना है, बढ़ाते जाना है, सच में इतना बढ़ाते जाना है कि आपको छह महीने बाद एहसास हो, अच्छा हुआ बिहार में नहीं हुआ था, अब जीआईसी में हो गया, एलटी में हो गया, केवीएस में हो गया। ध्यान रहे, एक दरवाजे बंद होते हैं तो कई दरवाजे खुलते हैं। इसलिए जो लोग क्लास देख रहे हैं और किसी कारणवश दो चार दस नंबर से उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो अपने अंदर एथाइलिन हार्मोन की तरह ट्रिपल रिस्पॉन्स शो करें। ट्रिपल रिस्पॉन्स एथाइलिन कैसे शो करता था? हुक बना लेता था। क्या करता था? हुक बना लेता था। आप भी हुक बना लीजिए। हुक इन द सेंस, लोग छह घंटे पढ़ते हैं ना, आप दस घंटे पढ़ना शुरू कर दीजिए। एक हफ्ते जब आप दस घंटे पढ़ेंगे ना, सोचिए एक हफ्ते बाद कौन सी फीलिंग आएगी। और कहीं अगर आपने दो महीने कंटिन्यू कर दिया ना, तो होने वाले आगे जो एग्जाम है ना, जो आज ये टारगेट देख रहे हैं, पेपर आसान, पेपर आसान, ईएमआरएस का एग्जाम हुआ था, अपने जितने लोग एग्जाम देने गए थे एनसीईआरटी बैच के, सभी लोगों ने ईएमआरएस में बहुत अच्छा स्कोर किया है। इसीलिए तो उस पेपर को देखकर लगा कि जब हमारे बच्चे ईएमआरएस में इतनी स्कोरिंग कर सकते हैं, तो कहीं इनका जीएस खराब हो जाता है, तो कहीं इनकी इंग्लिश खराब हो जाती है, तो कहीं इनकी रीजनिंग खराब हो जाती है। ऐसा इनके साथ नहीं होना चाहिए। इसीलिए मैं अब आपके एग्जाम पैटर्न पर आ गया हूं। कम से कम अगर मैं आपको जगाऊंगा तो आपके अंदर एक एनर्जी आएगी, वो एनर्जी आपको सेलेक्ट करा देगी। अदरवाइज आपको पता नहीं होता एग्जाम में क्या-क्या आएगा। बायोलॉजी बायोलॉजी करके जाते हैं, बायोलॉजी तो अच्छी मार के आ जाते हैं, लेकिन और दूसरी जगह गड़बड़ हो जाता है। तो दूसरी जगह कुछ गड़बड़ ना होने पाए, इसलिए हम लोगों को कंटिन्यू रहना है।
उम्मीद करते हैं समझ में आया। क्लियर टू ऑल जी। आइए चलते हैं आगे की तरफ। Next question, gene, gene mutation occurs at the time of. Gene mutation कब होता है? Gene mutation occurs at the time of. Gene mutation कब होता है? डीएनए रिपेयर के समय, डीएनए रेप्लिकेशन के समय, डीएनए ट्रांसक्रिप्शन के समय। Answer will be DNA replication. Gene repair कब होता है? डीएनए रेप्लिकेशन के समय। सही आंसर हो जाएगा DNA replication. What are the difference in the specific region of DNA sequence called during DNA fingerprinting? क्या सीक्वेंस में डिफरेंस होता है? क्या सीक्वेंस में डिफरेंस होता है? तो आप बताएँगे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जब करते हैं तो डीएनए में जो सीक्वेंस में डिफरेंस होता है उसे बोलते हैं रिपीटेटिव डीएनए। क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं repetitive DNA. What will called? It will called repetitive DNA. उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा repetitive DNA. During gene cloning which is called gene taxi. जितने एग्जाम हुए, एचटेट का हुआ, ईएमआरएस का हुआ, बिहार का हुआ, जूलॉजी हुआ, बॉटनी हुआ, चारों एग्जाम में यह प्रश्न देखने को मिला। कभी जो है किस किस नाम से पूछा गया, you all know very well. Gene taxi आप सभी लोग जानते हैं, जीन टैक्सी के नाम से एक ही टैक्सी फेमस है, plasmid. Which enzyme act as biological scissor. कितनी खुशी की बात होती है ना जब ऊपर पूछे जीन टैक्सी किसको कहा जाता है, नीचे पूछे बायोलॉजिकल सीजर किसको कहा जाता है, फिर पूछे कि किसको जो है बायोलॉजिकल ग्लू कहा जाता है, तो कितने दिन अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं really. Which enzyme is act as biological scissor? Answer will be restriction endonuclease. किसको कहा जाता है? रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियस को कहा जाता है। Next question, polymerase chain reaction. ऐसा क्वेश्चन पूछे पॉलीमरेज चेन रिएक्शन किसके लिए जरूरी है, तो हर कोई जानता है खूब सारा नंबर बढ़ाना है, डीएनए एम्प्लीफिकेशन के लिए जरूरी है। किसके लिए जरूरी है? डीएनए एम्प्लीफिकेशन के लिए जरूरी है। Most, most important. Next question है 146 आपकी स्क्रीन पर, डीएनए और RNA segments tagged with radioactive molecule is called. कितना आसान क्वेश्चन है कि डीएनए का सेगमेंट हो या आरएनए का सेगमेंट हो, जब उसको रेडियो लेबल कर देते हैं तो क्या कहलाता है? ये कहलाता है प्रोब। क्या कहलाता है? ये कहलाता है प्रोब। और उम्मीद करते हैं आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। This is called probe. इसे क्या कहते हैं? इसे प्रोब कहते हैं। Done. Next question, question number 147 आपकी स्क्रीन पर। ABO blood group system exhibit.
ABO blood group system होता है, किसमें होता है? तो आप सभी लोग बताने में सक्षम हैं, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। ये भी कहीं क्वेश्चन आया था जी, इनकम्प्लीट डोमिनेंस किसमें? इनकम्प्लीट डोमिनेंस, याद रखिएगा, most most important. Next question है 148, heredity or inheritance of specific traits becomes clear due to, becomes clearer due to, किसके कारण ये क्लियर हो सका? आप बताएंगे। मेंडल साहब ने जो ग्रीन पीस पर वर्क किया था, इसके कारण ये इनहेरिटेंस ऑफ स्पेसिफिक ट्रेट जो है वो क्लियरर हो सका, किसके कारण? तो आप बताएंगे मेंडल साहब ने जो ये वर्क किया था उसके कारण ये क्लियरर हो सका। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर इंपॉर्टेंट है जी। कुमकुम दुबे जी 147 सर फिर से देख लीजिए, 147 क्या हुआ 147 में, what happens ji? ABO blood group system, system exhibit, ये किसको एग्जिबिट करता है? 147 जी, देखने की कोशिश करिएगा। ओ my God, ABO blood group system किसको एग्जिबिट करता है? मल्टीपल एलिलिज्म को, इनकम्प्लीट डोमिनेंस को भी तो करता है, मल्टीपल एलिलिज्म को जी। हाँ हाँ क्लियर है, इसका बी हो जाएगा। एबीओ ब्लड ग्रुप 147, को डोमिनेंस आल्सो, हाँ को डोमिनेंस, इनकम्प्लीट नहीं, को डोमिनेंस, मल्टीपल एलिलिज्म और को डोमिनेंस। इनकम्प्लीट डोमिनेंस के लिए तो वो आता है आपका मिराबिलिस जलापा ना जी, इनकम्प्लीट डोमिनेंस के लिए मिराबिलिस जलापा याद करिए। हाँ मल्टीपल एलिलिज्म होगा, सॉरी मुझे लगा मेरा गलत हो गया, नहीं नहीं उसका होगा, क्लियर है। और अगर आपसे पूछा जाए इनकम्प्लीट डोमिनेंस तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? यादव ब्रजेंद्र कुमार जी, हाँ डी नहीं हो सकता क्योंकि वहां पर को डोमिनेंस नहीं है, वहां पर इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। और अगर हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, अगर हम लोग बात करेंगे इनकम्प्लीट डोमिनेंस के बारे में तो मिराबिलिस जलापा आता है। डन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन 48 हो गया। Mendel's work of green peas, which one is linked to evolution? Evolution से कौन लिंक्ड है? दोस्तों इस क्वेश्चन में ये हम लोग एनसीईआरटी की लाइन लिखती है कि एवोल्यूशन जो है वो वेरिएशन और रिप्रोडक्शन दोनों को बताता है। एवोल्यूशन दोनों से आता है, लेकिन बेस्ट कौन है? बेस्ट है वेरिएशन जी। इवोल्यूशन दोनों से आता है, लेकिन आयोग ने वेरिएशन माना है, इसको नहीं माना है जी। क्लियर?
इसका दोनों सही है, जब आप एनसीईआरटी की लाइन पढ़ेंगे तो आपको वहां पर यह देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है और सेशन का लास्ट क्वेश्चन है 150। Origin of Species by Darwin was published in, Origin of Species by Darwin was published in, सबको याद है अठारह सौ उनसठ। कुछ डेट है जो बॉटनी में याद है, अठारह सौ उनसठ जी, अठारह सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ बानवे, याद आ रहा है? उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ जो है नाइन्टी टू, याद आ रहा है? उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ छाछठ, उन्नीस सौ बानवे, उम्मीद करते हैं याद आ रहा होगा। अठारह सौ उनसठ जी, उम्मीद करते हैं याद आ रहा होगा। तो याद आना चाहिए। और सोलह सौ पैंसठ, ये सब एक दिन हम आपको, जब अब बारिश होगी तो बायो वर्षा में कम से कम पचास डेट आपको बायोलॉजी की याद करवा देंगे। प्लान चल रहा है याद कराने की। तो कल का शेड्यूल आप सभी लोगों को पता है, आप सभी लोग कल का शेड्यूल जानते हैं। और आप में से जो लोग किसी कारणवश अभी तक बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें। कल मॉर्निंग में दस पांच पर बैच में क्लास होगी, टारगेट ट्वेंटी फोर में मिनरल न्यूट्रिशन। उसके बाद ग्यारह बीस पर एनसीईआरटी बैच में क्लास होगी जिसमें एब्जॉर्प्शन ऑफ फूड पढ़ेंगे। उसके बाद शाम को छह बजे क्लास होगी जिसमें पोरीफेरा पढ़ेंगे। सात बज के पंद्रह मिनट पर क्लास होगी जिसमें रिवीजन बैच में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आठ पंद्रह पर एस टेट के बारे में कल डेढ़ सौ क्वेश्चन के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।